तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज का ये जो वीडियो है ट्वेल्थ क्लास के Urdu के ऑब्जेक्टिव का वन शॉट वीडियो है। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के Urdu के ऑल चैप्टर का all most important objective question करने वाले हैं। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में एक ही वीडियो में कंप्लीट हो जाने वाला है। हालांकि इसके पहले मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के Urdu के ऑल चैप्टर का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा चुकी हूँ। तो जितना भी मैं चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ, अगर उसको इकट्ठा कर लिया जाए और आज के वन शॉट वीडियो में मैं जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करा रही हूँ, इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को इकट्ठा करके दोनों को मिक्स कर दिया जाए, मिला दिया जाए, तो ज़रा सोचिए ट्वेल्थ क्लास के Urdu के बुक में दूसरा कोई ऑब्जेक्टिव बच ही कहाँ रहा है। सारा तो इन्हीं दोनों को मिक्स करके सारा जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इन इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ गया, मतलब कोई दूसरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बच ही नहीं रहा है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रही हूँ, दिमाग लगाइए अपना, और जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं चैप्टर वाइज कराई हूँ ऑल चैप्टर का, तो सारे चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए। उसके बाद से आज के इसके आज के वन शॉट वीडियो में मैं जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाली हूँ इस पर कमांड कर लीजिए, और उसके बाद से टेंशन फ्री हो जाइए, क्योंकि दूसरा कोई ऑब्जेक्टिव बच ही नहीं रहा है Urdu के बुक में। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों को मर्ज करके कंप्लीट हो जा रहा है। तो एक बार फिर से मैं आप लोग को बोल रही हूँ कि अगर आप लोग चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं देखे हैं, जितना भी मैं चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ अगर नहीं देखे हैं या फिर देखे भी हैं तो उसको बार बार देखिए, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, दस बार, जितना ज़्यादा हो सके उतना बार देखिए, लेकिन सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए। और आज के वन शॉट वीडियो में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अभी कराने जा रही हूँ, इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए। उसके बाद से टेंशन फ्री हो जाइए, क्योंकि अब दूसरा कोई ऑब्जेक्टिव बच ही नहीं रहा है। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसी में आ जा रहा है, और जो भी आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से पूछेगा और कहीं से भी नहीं। आप लोग खुद सोच सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए, मतलब दोनों आप लोगों के लिए अमृत के समान है। और अगर हो सके तो जिस दिन आप लोगों का एग्जाम है ना, उसके एक दिन पहले सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, रात को ही सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा। जितना भी मैं चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव कराई हूँ और आज के इस वीडियो में जितना भी कराने वाली हूँ, सभी को एक बार इकट्ठा करके रिवाइज कर लीजिएगा अपने माइंड में ताज़ा। जब आप लोग रिवाइज करेंगे ना तो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग के माइंड में रिफ्रेश और ताज़ा हो जाएगा। और फिर जब आप लोग अगले दिन जाएंगे एग्जाम देने के लिए, तो जितना भी Urdu में ऑब्जेक्टिव पूछेगा ना, तो सारा ऑब्जेक्टिव का आंसर एकदम सही सही धड़ाधड़ आप लोग लगा कर आएंगे। तो चलिए फटाफट आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को याद दिला दूँ कि अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। So without any delay let's go to start.
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है। देखिए लिखा हुआ है मारूजी सवालात, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए सबसे पहला सवाल देखते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। इसको थोड़ा सा मैं अच्छा से सेट कर देती हूँ। हाँ अब ठीक है। तो देखिए सबसे पहला सवाल है कि प्रॉमिस क्या है। ऑप्शन ए में है नाविल, बी में है अफसाना, सी में है ड्रामा और डी में है मसनवी। तो प्रॉमिस नाम का जो चैप्टर है ये क्या है, फटाफट बताइए। नाविल है कि अफसाना है कि ड्रामा है कि मसनवी है। मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग खुद से कोशिश करें कि बताएं। तो आप लोग को पता होगा प्रॉमिस नाम का जो चैप्टर है ये एक अफसाना है, यानी कि option number B is the right answer. तो अगर आप लोग बी लगाए हैं तो बिल्कुल सही है आप लोगों का आंसर। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, सवाल नंबर दो कि गुबार खातिर का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है, कौन से कैटेगरी से गुबार खातिर का ताल्लुक गुबार खातिर का ताल्लुक है। ऑप्शन ए में अफसाना, बी में खुदनविश्त, सी में मकतूब और डी में है इंशाइया। बताए फटाफट गुबार खातिर क्या है, इसका ताल्लुक संबंध किस कैटेगरी से है। तो आप लोग को पता होगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि मकतूब। गुबार खातिर क्या है, ये मकतूब यानी कि खतूत का मजमुआ है, किताब है। तो option number C is the right answer. I think आप लोग सी लगाए भी होंगे। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, सवाल नंबर तीन कि किस सिन्फ में माफूक अल्फितरी अनासुर की कार फरमाई होती है। ऑप्शन ए में है नाविल, बी में है अफसाना, सी में है इंशाइया और डी में है दास्तान। बताएं किस सिन्फ में यानी कि किस कैटेगरी में माफूक अल्फितरी अनासुर की कार फरमाई होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ दास्तान। दास्तान option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है कि गालिब शकन किस शायर को कहा जाता है। ये भी मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, चैप्टर पढ़ा रही थी तो हर एक चीज़ बताई हूँ इंपॉर्टेंट समझते हुए, तो आप लोगों को याद भी होगा। गालिब शकन किस शायर को कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी यगाना Changezi. Option number D is the right answer, Yegana Changezi. चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, सवाल नंबर पाँच कि मीर अमन दहलवी से कौन सी किताब मंसूब है। ऑप्शन ए में है नू तर्ज मरसे, बी में है गंज खूबी, सी में है फ़ारसी किस्सा चहार दरवेश और डी में है बाग़ बहार। बताइए मीर अमन दहलवी से कौन सी किताब मंसूब है। तो ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन पूछा है, इसका सही आंसर हाँ option number D is the right answer, Bagh Bahar. Mir Aman Dehlavi की लिखी हुई किताब है बाग़ बहार। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, बाग़ बहार में कितने दरवेशों के किस्से बयान किए गए हैं। तो आप लोगों को पता होगा बाग़ बहार में हम्म चार दरवेशों के किस्से को बयान किया गया है, यानी कि option number D is the right answer. Next question है कि कामिल इनकलाब का तसव्वुर किसने पेश किया। तो कामिल इनकलाब का तसव्वुर पेश किए थे ऑप्शन नंबर डी, हाँ जयप्रकाश नारायण ने। ये भी मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ाई रही थी, ये क्वेश्चन पूछेगा, मैं आप लोग को बताई थी कि क्वेश्चन पूछ सकता है कि कामिल इनकलाब का तसव्वुर किसने पेश किया। तो ऑप्शन नंबर डी में दिया रहेगा जयप्रकाश नारायण, तो आप लोग को डी लगा देना है, जयप्रकाश नारायण। आगे बढ़ते हैं, जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में ही तो कामिल इनकलाब हुआ था ना, संपूर्ण क्रांति। आगे बढ़ते हैं किस शायर में, किस शायर को शुमाल और जुनूब में एक पुल की तसव्वुर, पुल तसव्वुर किया जाता है? देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप लोग के एग्जाम में हर साल पूछा जाता है, कितना बार पूछा गया है, तो इसको याद कर लीजिए। किस शायर को शुमाल और जुनूब में एक पुल तसव्वुर किया जाता है, पुल की तरह माना जाता है, तो वो है, पता होगा आप लोगों को, इसका आंसर मैं आप लोगों को बताई भी हूँ। क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑप्शन नंबर बी, हाँ, वली दकनी। वली दकनी को शुमाल और जुनूब का पुल तसव्वुर किया जाता है, एक पुल की तरह माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन की दायम पड़ा हुआ तेरे डैश पर नहीं हूँ मैं, मिसरे को मुकम्मल कीजिए। खाली जगह खाली स्थान पर क्या रहेगा आप लोगों को बताना है। तो दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ, आप लोग पढ़े होंगे इस गज़ल को तो पता होगा। दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं, यहाँ पर क्या रहेगा? दर, दर पर नहीं हूँ। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, सौदा किस हैसियत से मशहूर हुए? ऑप्शन ए में है मरसिया गो, बी में है कसीदा गो, सी में है रुबाई गो और डी में है दास्तान गो। बताइए मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा जो है किस हैसियत से मशहूर हुए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कसीदा गो। कसीदा लिखने की वजह से। और मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का कौन सा लिखा हुआ कसीदा आप लोग के बुक में दिया गया है? हाँ, तज़हीक रोज़गार। तज़हीक रोज़गार नाम का चैप्टर आप लोग के बुक में दिया गया है, जो कि एक कसीदा है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। तो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा कसीदा लिखने की वजह से ही बहुत ज़्यादा मशहूर हुए। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि किसी की मौत पर जो नज़्म कही जाती है उसे क्या कहते हैं? ये एकदम हलवा क्वेश्चन है, आप लोग को मैं कितना बार बताई हूँ, बहुत बार बता चुकी हूँ कि किसी के मौत पर जो नज़्म यानी कि कविता कही जाती है उसे कहते हैं हम लोग मरसिया, यानी कि option number C is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। बाग़ बहार का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है? ऑप्शन ए में है मसनवी, बी में है दास्तान, सी में है नाविल और डी में है अफसाना। तो बाग़ बहार ये क्या है, किस कैटेगरी से बाग़ बहार का ताल्लुक़ है? हाँ, ऑप्शन नंबर बाग़ बहार ये एक दास्तान है। Option number B is the right answer, दास्तान। भूले बिसरे गीत किसकी तख्लीक है? ऑप्शन ए में है शफ़ी जावेद, बी में है जिलानी बानो, सी में है वज़ीर आगा और डी में है मोहम्मद मोहसिन। भूले बिसरे गीत ये जो चैप्टर है, ये अफसाना, ये किसका लिखा हुआ है आप लोगों को बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Shafi Javed. भूले बिसरे गीत नाम के चैप्टर के राइटर हैं शफ़ी जावेद। आगे बढ़ते हैं। मुझे दिल की ख़ता पर यास डैश नहीं आता, दुरुस्त जुमले दुरुस्त लफ्ज़ से मिसरा मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर डैश खाली जगह पर क्या रहेगा आप लोगों को बताना है। तो आप लोग पढ़े हैं मुझे दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता, तो option number B is the right answer. चौदह का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, मुझे दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता। तो हो गया। जिन लोगों ने भी आप लोग लगाए होंगे ऑप्शन नंबर बी, तो अगर आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाए थे तो बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, बरक़ कलीसा किसकी लिखी हुई है?
ऑप्शन ए में है इकबाल, बी में है अकबर इलाहाबादी, सी में है अली सरदार जाफरी और डी में है अमीक हनफी। बताएं बरक़ कलीसा किसकी लिखी हुई है, चैप्टर किसका लिखा हुआ है? इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Akbar Allahabadi. Akbar Allahabadi द्वारा लिखा गया है बरक़ कलीसा नाम का ये चैप्टर, जो कि आप लोग के बुक में दिया भी गया है। आगे बढ़ते हैं, किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बाग बहार जैसी किताब तर्जुमा की? ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा है, मतलब जितना भी करा रही हूँ ये वन शॉट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रही हूँ, एक ही वीडियो में पूरा टोटल ट्वेल्थ क्लास का Urdu का ऑब्जेक्टिव करा रही हूँ, तो सारा का सारा ऑब्जेक्टिव मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सिर्फ जो मैं बता रही हूँ वो ही आप लोगों को नहीं याद करना है, हर एक जो इस वीडियो में मैं जितना भी ऑब्जेक्टिव करा रही हूँ हर एक ऑब्जेक्टिव को याद कर लेना है, हर एक ऑब्जेक्टिव पर, पर आप लोगों का कमांड कर लेना है, ठीक है। तो किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बाग बहार जैसी किताब को किताब का तर्जुमा किया यानी कि ट्रांसलेट किया, बताइए। ये भी मैं आप लोगों को जब पढ़ा रही थी चैप्टर तो बताई थी इंपॉर्टेंट समझते हुए। वो थे वो थे जॉन गुलक्रिस्ट। जॉन जॉन गुलक्रिस्ट के ख्वाहिश पर, जॉन गुलक्रिस्ट की ख्वाहिश थी, इसीलिए मीर अमन दहलवी जो है ना बाग बहार जैसी किताब तर्जुमा किए यानी कि ट्रांसलेट किए। तो option number B is the right answer. I hope आप लोग बी ही आंसर दिए होंगे। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में कौन सी नज़्म अमीक हनफी की है? ऑप्शन ए में है मुतशायर, बी में है मेरा सफ़र, सी में है खेती और डी में है गुफ्तगू। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, हाँ ऑप्शन नंबर सी खेती। खेती नाम का ये जो नज़्म है कविता अमीक हनफी द्वारा लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, कागज़ी पैरहन किसका शेरी मजमुआ है? ऑप्शन ए में है गालिब, बी में है यगाना चंगेज़ी, सी में है अमीक हनफी और डी में है अली सरदार जाफरी। बताइए कागज़ी पैरहन जो ये है किसका शायरी मजमुआ यानी कि किसका शेर व शायरी का किताब है? कागज़ी पैरहन नाम का शेर व शायरी का किताब किसका लिखा हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यगाना चंगेज़ी का लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, आप लोग बी भी लगाए होंगे, बिल्कुल सही जवाब है अगर आप लोग बी लगाए हैं तो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। मेरे आंसर बताने से पहले फटाफट, अता काकवी का इंतकाल कहाँ हुआ? ऑप्शन ए में है काको, बी में है मुजफ्फरपुर, सी में है पटना और डी में है गया। एकदम हलवा क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अता काकवी नाम से ही क्लियर है कि ये काको में पैदा हुए थे, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। जिस्म की जमा क्या होगी? ऑप्शन ए में है जिस्मे, बी में है जिसूम, सी में है जिसाम और डी में है जसीम। देखिए मैं आप लोग को Urdu ग्रामर पढ़ा रही थी ना, वाहिद से जमा वाला जो टॉपिक था उसको मैं जब आप लोग को पढ़ा रही थी तो इम्पॉर्टेंट लफ्ज़ों का मैं जमा बनाकर आप लोग को कराई थी और उसमें जिस्म भी लिखा हुआ था। तो जिस्म का जमा यानी कि प्लूरल यानी कि बहुवचन में आप लोग को बताई थी कि जिस्म का जो बहुवचन होता है जमा, वो होता है हाँ, ऑप्शन नंबर सी अजसाम। जिस्म का जमा यानी कि प्लूरल होता है अजसाम, तो option number C is the right answer. मुझे पता है कि आप लोग सी लगाए होंगे तो बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, अगला सवाल है सवाल नंबर इक्कीस कि ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है। इन चारों ऑप्शन में बताना है कि कौन सा लफ्ज़ जो है मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग है। ऑप्शन ए में है बाग, बी में है अफवाह, सी में है संदूक और डी में है अजान। बताइए कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है यानी कि पुल्लिंग है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाग। ठीक है, अफवाह फैली हुई है ये तो मुअन्नस है। बंदूक बंदूक भी क्या है, मुअन्नसी है। और डी अजान हो रही है ये भी मुअन्नसी है। बाग, option number A is the right answer. ये क्या हो जाएगा, मुज़क्कर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है। अब इन चारों ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग है। ऑप्शन ए में है बाज़ार, बी में है इजहार, सी में है पोशाक और डी में है इशारा। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पोशाक। आपने गंदी पोशाक पहनी हुई है, तो ऑप्शन डी पोशाक क्या है, ये एक मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, तो option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, हाल की जमा क्या होगी। हाल का प्लूरल क्या होता है, बहुवचन क्या होता है, बताना है। ऑप्शन ए में है हालात, बी में है अहवाल, सी में है हालतो और डी में है हालातो। ये भी मैं आप लोगों को बताई थी जब इम्पोर्टेंट वाहिद से जमा लफ्ज़ों को मैं आप लोगों को करा रही थी, उसमें ये भी शामिल था। हाल का जमा यानी कि प्लूरल होता है अहवाल। Option number B is the right answer. बिल्कुल सही जवाब है, मुझे पता है कि आप लोग एकदम सही आंसर लगा रहे हैं। हाल का जमा यानी कि प्लूरल होता है अहवाल। आगे बढ़ते हैं फटाफट। महल क्या है? ऑप्शन ए में है इसमें ज़र्फ़, बी में है इसमें आला, सी में है हासिल मसदर और डी में है सिफत। बताएं महल क्या है। और हाँ, साथ में मैं आप लोगों को एक बार याद दिला दे रही हूँ बीच में कि अगर आप लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे, शेयर कर दे चारों तरफ, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और उस, उसके बाद से अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो बताएं फटाफट महल क्या है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसमें ज़र्फ़, क्योंकि महल जो है ना जगह का नाम है, किसी जगह पर ही तो महल होगा ना, तो महल हो जाएगा इसमें ज़र्फ़। इसमें ज़र्फ़ किसे कहते हैं? जिस नाम से जगह या फिर वक्त ज़ाहिर हो, यानी कि वक्त या फिर जहर जगह के नाम को कहते हैं इसमें ज़र्फ़। तो महल क्या हो गया, इसमें ज़र्फ़। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की दर्ज ज़ैल में इसमें आला कौन है। इसमें आला बताना है। ऑप्शन ए में है दस्ताना, बी में है सजावट, सी में है खूबसूरत और डी में है कुतुब खाना। बताएं दर्ज दर्ज ज़ैल में इसमें आला कौन है। इसमें आला किसे कहते हैं, इसमें सूत क्या है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दस्ताना। दस्ताना क्या है, एक तरह से औज़ार है जो कि किसी काम में दस्ताना का यूज़ किया जाता है। तो किसी भी औज़ार या फिर हथियार के नाम को हम लोग कहते हैं इसमें आला, ठीक है। तो option number A is the right answer. बाकी सजावट तो सजावट क्या औज़ार है या फिर हथियार है? कुछ भी नहीं है। खूबसूरत ये तो औज़ार हथियार तो है नहीं। कुतुब खाना भी औज़ार या फिर हथियार है नहीं। इसमें एक चीज़ क्या दिख रहा है? दस्ताना, हाँ ये औज़ार है, इसको मतलब कोई दूसरा काम करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, घबराना का हासिल मसदर क्या होगा? हासिल मसदर क्या है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ, बताइए घबराना का हासिल मसदर क्या होगा? ऑप्शन ए में है घबराओ, बी में है घबराहट, सी में है घबरा लो, डी में है गंभीर। बताएं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, घबराना का हासिल मसदर होता है घबराहट। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 आपके स्क्रीन के ऊपर है। सवाल है कि पूछते हैं वह कि गालिब कौन है, इस मिसरे में वह क्या है? पूछते हैं वह कि गालिब कौन है, इस मिसरे में, इस लाइन में बताना है कि वह क्या है। ऑप्शन ए में है सिफत, बी में है मौसूफ़, सी में है ज़मीर और डी में है फ़ेल। बताएं। बहुत ही सिंपल और एकदम हलवा क्वेश्चन पूछा गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ज़मीर। ज़मीर कहते हैं प्रोनाउन को, यानी कि सर्वनाम को, जो कि नाम के बदले में यूज़ होता है, ठीक है। तो वह, वह किसी का नाम होगा, मतलब पूछते हैं वह, यानी कि यहाँ पर किसी इंसान को बोला जा रहा है जिसका कोई ना कोई नाम होगा, तो नाम के बदले वह बोला जा रहा है, तो वह ये जो लफ्ज़ है ये क्या कहलाएगा? इसमें ज़मीर यानी कि प्रोनाउन, सर्वनाम कहलाएगा। तो I think आप लोग ऑप्शन नंबर सी लगाए हैं, बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का। अगर आप लोग का गलत हो जा रहा है आंसर तो आप लोग इसके साथ ही इसका सही आंसर याद करते चलें। गलत हो जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, निराश होने की ज़रूरत नहीं है, सही आंसर याद करते चलें।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 कि जंग जो सिपाही में, जंग जो क्या है। देखिए यहाँ पर थोड़ा Urdu टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है और क्वेश्चन समझ में भी नहीं आ रहा है कि क्या पूछा जा रहा है। तो एक काम करते हैं, इस क्वेश्चन को हम लोग हटा देते हैं, इसको इग्नोर करते हुए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर आप लोग को ये समझ में आ रहा है क्वेश्चन नंबर 28 तो you can give answer, आप आंसर दे सकते हैं, बट हमें तो समझ में नहीं आ रहा है, इसीलिए इस क्वेश्चन को रिजेक्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 कि हामिद रोटी खा रहा है, इस जुमले में हामिद क्या है। देखिए बहुत ही एकदम हलवा क्वेश्चन पूछा है, एकदम आसान, बहुत ही ज़्यादा आसान। हामिद रोटी खा रहा है, ये जो सेंटेंस है, ये वाक्य, इस जुमले में, इस वाक्य में हामिद क्या है, तो आप लोग को पता ही होगा, हामिद रोटी खा रहा है यानी कि खाने का काम हामिद कर रहा है, और काम करने वाले इंसान को ही हम लोग कहते हैं
फ़ाइल। जी हाँ, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। हामिद पूछा जा रहा है कि हामिद रोटी खा रहा है, इसमें हामिद क्या है? तो हामिद फ़ाइल कहलाएगा ना, क्योंकि हामिद रोटी खाने का काम कर रहा है, तो जो काम करता है उसको कहते हैं फ़ाइल। तो यहाँ पर हामिद खाने का काम कर रहा है रोटी, तो हामिद हो जाएगा फ़ाइल। Option number B is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाए होंगे। अगर आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाए हैं अपने हिसाब से तो बिल्कुल सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। तीस नंबर सवाल कि शाहिद ने यह गज़ल पढ़ी थी, यह जुमला किस ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? ये जो जुमला है सेंटेंस, शाहिद ने यह गज़ल पढ़ी थी, ये जुमला किस ज़माने यानी कि किस टेंस से संबंधित है, कौन से काल से संबंधित है? ऑप्शन ए में है हाल यानी कि प्रेजेंट, बी में है मुस्तकबिल, सी में है माजी बईद और डी में है माजी तमन्नाई। बताएं फटाफट इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो साफ साफ दिख रहा है सेंटेंस से कि शाहिद ने यह गज़ल पढ़ी थी, यानी कि पढ़ने का काम पास्ट में हो चुका है, गुजरे हुए ज़माने में हो चुका है, यानी कि ये तो ना तो हाल है और ना ही मुस्तकबिल है, ये माजी है, यानी कि पास्ट की बात हो रही है। शाहिद ने यह गज़ल पढ़ी थी यानी कि पढ़ने का काम हो चुका है पास्ट में, और उसके बाद से पढ़ने का काम हो चुका है और बहुत पहले हो चुका है, यानी कि करीब की बात नहीं है, बईद की बात है, यानी कि शाहिद ने यह गज़ल बहुत पहले पढ़ चुकी है, पढ़ी थी, यानी कि ये गज़ल बहुत पहले पढ़ा जा चुका है, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। माजी तो है, ये जो ज़माना है ये माजी है, उसके साथ साथ बईद भी है, यानी कि ये जो काम हुआ था ये बहुत पहले गुजरे हुए ज़माने में हो चुका है और बहुत पहले हो चुका है, बईद में हुआ है, इसीलिए आप लोगों को लगाना है माजी बईद। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, खलवत की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है ज़ाहिर, बी में है बातिन, सी में है जलवत और डी में है रहमत। बताइए खलवत की ज़िद क्या होगी? विपरीतार्थक शब्द यानी कि अपोजिट वर्ड बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खलवत का जलवत। Option number C is the right answer. ये भी मैं आप लोगों को इम्पोर्टेंट जब ज़िद वाला लफ्ज़ पढ़ा रही थी ना, वो उसमें मैं आप लोगों को कराई थी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है बत्तीस नंबर सवाल कि शर्म का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या होगा? शर्म का मुतरादिफ यानी कि पर्यायवाची शब्द बताना है। ऑप्शन ए में है बेशर्म, बी में है इज्जत, सी में है हया और डी में है वफा। बताएं शर्म का मुतरादिफ यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला शब्द क्या है? तो आप लोगों को पता होगा, एकदम हलवा क्वेश्चन है बत्तीस का ऑप्शन नंबर सी, हाँ हया। शर्म बोलिए या फिर हया बोलिए, दोनों का मतलब एक ही है, यानी कि ये एक दूसरे के मुतरादिफ लफ्ज़ हैं। शर्म का मुतरादिफ ऑप्शन नंबर सी हया हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह इस बाग का निगहबान है, इस जुमले में लाहका क्या है? वह इस बाग का निगहबान है, इस जुमले में, सेंटेंस में लाहका बताना है, यानी कि वैसा हर्फ या फिर हर्फ का समूह जो किसी लफ्ज़ के लास्ट में जाकर जुड़ जाए और एक नया लफ्ज़ बना दे, तो उस हर्फ को बताना है कि सेंटेंस में कौन सा वो लाहका है, वो कौन सा वो हर्फ है। तो साफ साफ दिख जा रहा है थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर सी बान, क्योंकि निगहबान देख रहे हैं, मैं आप लोग को पहले ही हिंट दे दी कि निगहबान में लाहका है, पहले निगाह था, लास्ट में बान आकर जुड़ गया, यानी कि लास्ट में बान आकर जुड़ जाने से एक नया लफ्ज़ बन गया निगहबान। तो ये जो है बान, ये क्या हो जाएगा? लाहका, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि अपना उल्लू सीधा करना का क्या मतलब होता है? अपना उल्लू सीधा करना ये मुहावरा है और इस मुहावरा का मतलब यानी कि अर्थ आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है मतलब निकालना, बी में है फ़ायदा पहुंचाना, सी में है उल्लू पकड़ना और डी में है रंजीदा होना। बहुत ही हलवा क्वेश्चन पूछा है यहाँ पर, अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का अर्थ बताएं फटाफट। आप लोगों को पता होगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मतलब निकालना। अपना उल्लू सीधा करने का अर्थ होता है मतलब निकालना। कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ अपना मतलब निकालने के लिए ही लोगों से बातें करते हैं या फिर जो कुछ भी रहे, मतलब बात कर रहा है तो समझिए कि उसके पीछे कोई ना कोई उसका स्वार्थ छिपा हुआ है, उसका कोई ना कोई मतलब है तभी, ठीक है। तो सुने ना आप लोग, अपना काम बनता और भाड़ में जाए जनता। अपना काम बनते ही जनता भाड़ में चला जाए, लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे वो किसी से कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं, बस अपना काम निकल जाना चाहिए। कान में तेल डालकर बैठना का मतलब है, देखिए यहाँ पर एक और मुहावरा पूछ दिया है जो कि बड़ा फनी टाइप का पूछा है कि कान में तेल डालकर बैठना का अर्थ बताएं, ये मुहावरा का मतलब बताना है। देखिए ऑप्शन ए में है बेपरवाह होना, बी में है कान में दवा डालना, सी में है नुकसान पहुंचाना और डी में है गुरूर करना। एकदम हलवा क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे आंसर आप लोग को पता चल जाएगा। इसका आंसर मैं आप लोग को बता देती हूँ, option number A is the right answer, बेपरवाह होना। सोचिए ना, कान में तेल डालकर बैठना, साफ साफ दिख जा रहा है कि कान में तेल डालकर बैठना का मतलब बेपरवाह हो जाना, आपको कौन क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है इससे आपको कोई मतलब नहीं है, आप एकदम बेपरवाह हो गए हो। और बहुत सारे लोगों को सुने भी होंगे आप लोग बोलते हुए कि वो तो ऐसा लग रहा है कि कान में तेल डालकर बैठा हुआ है, यानी कि उसको कुछ भी बोलो उसको सुनाई ही नहीं दे रहा है। बोला जा रहा है कि ये काम कर दो तो ऐसा लग रहा है कि वो कान में तेल ही डालकर बैठ गया है। आप लोग ऐसे सुने होंगे। तो कान में तेल डालकर बैठना का अर्थ क्या होता है? बेपरवाह होना, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स कि एक चीज़ से एक मिनट, हाँ, एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना है किस कहावत का मतलब होता है? एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना है किस कहावत का मतलब होता है? अब यहाँ पर ये अर्थ दे दिया है, मतलब बता दिया है। अब आप लोगों को कहावत यानी कि मुहावरा बताना है कि इसका मुहावरा क्या होगा। ऑप्शन ए में है ऊँट के मुंह में ज़ीरा, बी में है आम के आम गुठलियों के दाम, सी में है आधा तीतर आधा बीटर और डी में है ऊंची दुकान फीकी पकवान। बताइए एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना का कहावत क्या होगा? यहाँ पर अर्थ दे दिया है और कहावत यानी कि मुहावरा पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। हाँ, सुने भी होंगे, ये आप बोल सकते हैं मोस्ट फेमस कहावत है, मुहावरा है, आम के आम गुठलियों के दाम, यानी कि इसका ही अर्थ होता है एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना। एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना का कहावत क्या होगा? आम के आम गुठलियों के दाम, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, खासामा का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? ऑप्शन ए में है खाना पकाने वाला मुलाजिम, बी में है चीर फाड़ करने वाला जराह, सी में है तमाशा दिखाने वाला, डी में है मेहनत करने वाला मजदूर। बताइए खान सामा का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, खाना पकाने वाला मुलाजिम। Option number A is the right answer. Next question है कौन सा जुमला दुरुस्त है? अब देखिए यहाँ पर जुमला दुरुस्त से क्वेश्चन पूछा है, कौन सा जुमला दुरुस्त है यानी कि कौन सा वाक्य सही है आप लोग को बताना है। हालांकि मैं आप लोगों को बताई भी थी कि जुमला दुरुस्त से पूछता है, मुज़क्कर मुअन्नस से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में उठाता है, वाहिद जमा से, ज़माना से, फ़ाइल फ़ेल मफूल वगैरह। Urdu ग्रामर के वन शॉट वीडियो में मैं आप लोग को हर एक चीज़ बता चुकी हूँ और पढ़ा चुकी हूँ। तो अगर Urdu ग्रामर का वन शॉट वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा Urdu ग्रामर का वन शॉट वीडियो, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए, एग्ज़ाम के पहले देख लीजिएगा और हो सके तो एक घंटा एग्ज़ाम, जिस दिन आप लोगों का Urdu का एग्ज़ाम है ना, उसके एक घंटा पहले भी देखकर ज़रूर जाइएगा। Urdu ग्रामर का वन शॉट आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है वो। देखिए यहाँ पर जुमला दुरुस्त क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कौन सा जुमला दुरुस्त है यानी कि कौन सा सेंटेंस सही है आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है अहमद बोले हैं, बी में है अहमद बोला है, सी में है अहमद ने कहा है और डी में है अहमद कही है। बताइए सही जुमला कौन सा है, सही सेंटेंस कौन सा है।
ये भी देखिए थोड़ा सा आप लोग को अपना यहाँ पर माइंड यूज़ करना होगा, एकदम सही आंसर आप लोग को पता चल जाएगा। आप लोग कभी ऐसा सुने हैं कि अहमद बोले हैं, ऐसे होता नहीं है, ये वाला है भी नहीं रहेगा और बोले हैं ये तो होगा ही नहीं। ऑप्शन ए तो ये कट मार दीजिए। अहमद बोला है ये भी नहीं होगा, अहमद बोला है सी हो जाएगा, अहमद ने कहा है, अहमद ने कहा है कि वहाँ मत जाओ, तो option number C is the right answer. D भी तो नहीं होगा ना, अहमद कही ऐसे थोड़ा ना होता है, यानी कि option number C is the right answer. यही है आप लोगों का परफेक्ट सेंटेंस, जुमला ये जो है ना दुरुस्त है। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। मेरे लिए एक गिलास पानी ला, यह जुमला की कौन सी किस्म है? देखिए मेरे लिए एक गिलास पानी ला, यहाँ पर ऑर्डर दिया जा रहा है ना, हुक्म दिया जा रहा है कि मेरे लिए एक गिलास पानी लेकर आओ, give me one glass of water. तो ये जुमला कौन सा, ये जुमला की कौन सी किस्म है, यानी कि कौन से किस्म यानी कि टाइप है जुमला का, सेंटेंस का आप लोग को बताना है। ऑप्शन ए में है खबरिया, बी में है इस्ताजाबिया, सी में है अमरिया और डी में है सवालिया। तो आप लोगों को पता होगा, ये भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ, Urdu ग्रामर के वन शॉट वीडियो में ही पढ़ाई हूँ। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, हाँ अमरिया। जिस सेंटेंस से हुक्म दिया जाए, मतलब जिस सेंटेंस से हुक्म यानी कि ऑर्डर जाहिर हो, उसे कहते हैं अमरिया जुमला। तो ये जो है मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ, इसमें हुक्म ऑर्डर दिखाई दे रहा है ना कि मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ, ऑर्डर दिया जा रहा है। तो इस जुमले को क्या बोलेंगे, अमरिया जुमला, यानी कि ये जो जुमला है ये अमरी अमरिया जुमला है। जुमला की कौन सी किस्म है, तो अमरिया। Option number C is the right answer, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। निशान औकाफ में वक्फ़ा का मतलब क्या होता है? निशान औकाफ में वक्फ़ा का मतलब आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है ठहराव, बी में है शिकस्ता, सी में है राबता और डी में है सवाल। बताइए वक्फ़ा का मतलब क्या होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठहराव। अगर आप लोग ऑप्शन नंबर ए लगाए हैं तो बिल्कुल सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं क्या कहलाता है? ऑप्शन ए में है मक्ता, बी में है मतला, सी में है हुस्न मतला और डी में है ज़ेब मतला। इसका आंसर बता दें, एकदम हलवा क्वेश्चन है क्योंकि ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं वो कहलाता है मतला, यानी कि option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग़्ग़र कौन है? देखिए मुसग़्ग़र का माने होता है छोटा किया हुआ, यानी कि वैसा नाम वैसा इस्म जिससे छोटापन जाहिर हो उसे कहते हैं हम लोग इसमें मुसग़्ग़र। तो इन चारों ऑप्शन में से आप लोग को बताना है कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो इसमें मुसग़्ग़र है। ऑप्शन ए में है बाज़ार, बी में है बागीचा, सी में है पहाड़ और डी में है बाग। साफ साफ आंसर दिख जा रहा है ऑप्शन नंबर बी यानी कि बागीचा।
अगर मैं बाग बोलूँ और बागीचा दोनों एक साथ बोलूँ तो आप लोगों को लगेगा ना कि बागीचा जो है ना वो बाग से छोटा है, यानी कि बागीचा ये जो नाम है, ये जो इस्म है, इससे छोटापन जाहिर हो रहा है। तो इस बागीचा को क्या बोल देंगे आप लोग, इसमें मुसग्गर। तो option number B I think आप लोग लगाए होंगे, तो बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है? दर्ज ज़ैल यानी कि निम्नलिखित चार ऑप्शन में इसमें मारफा यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा जिसको हिंदी में कहा जाता है और इंग्लिश में कहते हैं हम लोग प्रॉपर नाउन। तो इस मारफा आप लोग को बताना है। इस मारफा कहते हैं जो कि मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ, ख़ास नाम को, स्पेशल चीज़ के नाम को। तो बताइए, ऑप्शन ए में है गंगा, बी में है नदी, सी में है पहाड़ और डी में है आदमी। इस मारफा यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा बताना है, किसे कहते हैं? स्पेशल यानी कि ख़ास चीज़ के नाम को। तो देखिए यहाँ पर चारों ऑप्शन देखिए, नदी, नदी में सभी नदी आ जाएंगी, यहाँ पर एक कोई ख़ास नदी के बारे में बात नहीं की जा रही है। पहाड़, पहाड़ में भी सभी पहाड़ आ जाएंगे, पहाड़ की पूरी जाति आ जाएगी, एक स्पेशल पहाड़ का नाम नहीं लिया गया है। आदमी में सभी आदमी आ जाएंगे, एक स्पेशल आदमी का नाम नहीं लिया गया है। लेकिन यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए को ध्यान से देखिए, यहाँ पर गंगा लिया गया है, यानी कि नदी में भी एक स्पेशल नदी का नाम ले लिया गया है, गंगा नदी, यानी कि यहाँ पर ख़ास चीज़ का नाम है ना, नदी का एक ख़ास नाम ले लिया गया है गंगा, तो इसको आप लोग बोल देंगे इस मारफा, यानी कि option number A is the right answer. तो किसी भी ख़ास चीज़ यानी कि स्पेशल चीज़ के नाम को कहते हैं हम लोग इस मारफा, और हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा, इंग्लिश में प्रॉपर नाउन। आगे बढ़ते हैं, वह नाम जो किसी खूबी या बुराई के बिना पर अवाम की तरफ से दिया जाए उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है खिताब, बी में है लक़ब, सी में है कुनियत और डी में है तखल्लुस। बताइए, वह नाम जो किसी खूबी, कोई आप अच्छा काम किए, एकदम भला काम किए, आपकी खूबी या फिर कमाली के बदले, या फिर आप बहुत ज़्यादा बुरा काम किए तो बुराई के तौर पर आपको नाम दे दिया जाए अवाम यानी कि जनता की तरफ से, या फिर आपके खूबी या फिर कमाली के बदले आपको जनता की तरफ से जो नाम दे दिया जाए उस नाम को हम लोग क्या कहते हैं? चार ऑप्शन है आपके सामने और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लक़ब। ये भी मैं आप लोगों को Urdu ग्रामर में पढ़ा चुकी हूँ। देखिए Urdu ग्रामर का वन शॉट मैं हर एक चीज़ पढ़ा चुकी हूँ, कौन कौन से टॉपिक से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। लक़ब, खिताब, कुनियत, तखल्लुस ये भी पढ़ा चुकी हूँ। वाहिद से जमा, मुज़क्कर मुअन्नस, ज़माना, फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ूल, ये हर एक चीज़। तो Urdu ग्रामर का वन शॉट वीडियो ज़रूर देखिएगा। Urdu ग्रामर का वन शॉट वीडियो अगर नहीं देखे हैं तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में है, जाकर ज़रूर देखिए। हो सके तो जिस दिन आप लोग का Urdu का एग्ज़ाम है ना, उसका उसके एक घंटा पहले ज़रूर देख कर जाइएगा, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल आप लोग के लिए साबित होने वाला है Urdu ग्रामर का वन शॉट वीडियो। सारा टॉपिक एक ही वीडियो में कवर करा चुकी हूँ Urdu ग्रामर का, तो आप लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अमृत है अमृत। तो एक आप लोग का जिस दिन Urdu का एग्ज़ाम है उसके एक घंटा पहले ज़रूर देख कर जाइएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां गालिब में गालिब क्या है? ऑप्शन ए में है लक़ब, बी में है उर्फ़, सी में है तखल्लुस और डी में है ख़िताब। मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां गालिब में ये जो गालिब है, गालिब क्या है? तो गालिब आप लोगों को पता होगा, गालिब क्या हो जाएगा? फटाफट आंसर बताए तो इसका सही आंसर हो जाएगा हाँ ऑप्शन नंबर सी तखल्लुस। मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां गालिब ये एक शायर हैं और ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में कौन सा नाम यूज़ करते हैं? गालिब। तो गालिब हो गया तखल्लुस। जो शायर हजरात अपने शेर के लास्ट लाइन में नाम यूज़ करते हैं उसी को कहते हैं हम लोग तखल्लुस। इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? देखिए यहाँ पर पूछ दिया है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, यानी कि पुल्लिंग शब्द है। ऑप्शन ए में है परचम, बी में है जोगन, सी में है उलझन और डी में है जंग। बताइए कौन सा शब्द पुल्लिंग है यानी कि मुज़क्कर है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए परचम। तुमने अपने जीत का परचम लहरा दिया, आप लोग सुने होंगे ना, तो परचम लहरा दिया होता है ना कि पहल परचम लहरा दी, ऐसे थोड़ा ना होता है, परचम लहरा दिया यानी कि परचम क्या है? मुज़क्कर है। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, फ़िक्र की जमा क्या होगी? ऑप्शन ए में है फ़कीर, बी में है मुफक्कर, सी में है फ़िक्रात और डी में है अफकार। साफ साफ आप लोगों को दिख जा रहा है, फ़िक्र की जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन हो जाएगा, हाँ ऑप्शन नंबर डी अफकार। फ़िक्र का जमा यानी कि बहुवचन होता है अफकार। Option number D is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर डी लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं, जुल्मत की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है तारीकी, बी में है रोशनी, सी में है नूर और डी में है अंधेरा। जुल्मत की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड बता देना है, उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जुल्मत का नूर। Option number C is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं, किस लफ्ज़ का मानी बिच्छू होता है? ऑप्शन ए में है अकराब, बी में है अकरब, सी में है कर्ब और डी में है अकरबा। बताएं इसका सही आंसर। देखिए ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है एक बार, एक बार नहीं दो तीन बार पूछा जा चुका है, इसको इम्पोर्टेंट समझकर बता दें। हाँ इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अकरब का मानी होता है बिच्छू। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास, पचास नंबर सवाल है कि डिप्टी नज़ीर अहमद ने किस सिन्फ का आगाज़ किया? डिप्टी नज़ीर अहमद किस कैटेगरी, किस सिन्फ की शुरुआत की, आप लोग को बताना है। ऑप्शन ए में है नाविल, बी में अफसाना, सी में दास्तान और डी में इंशाइया। आप लोग को पता होगा डिप्टी नज़ीर अहमद को Urdu का पहला नाविल निगार कहा जाता है और इन्हीं से नाविल लिखने की शुरुआत हुई, आगाज़ हुई। तो option number A is the right answer, novel.
नाविल लिखने की शुरुआत डिप्टी नज़ीर अहमद से ही हुई थी, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही आंसर। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में इसमें मुकब्बर कौन है? मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा किया हुआ, यानी कि जिस नाम से, जिस इस्म से बड़ापन जाहिर हो उसे कहते हैं हम लोग इसमें मुकब्बर। तो इन चारों ऑप्शन में से आप लोगों को बताना है कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें इसमें इसमें मुकब्बर लफ्ज़ है। ऑप्शन ए में है डिबिया, बी में है बागीचा, सी में है ढोलक और डी में है बाग। बताइए इसका सही आंसर दिख रहा है आप लोगों को ऑप्शन नंबर डी, हाँ बाग। डिबिया से लग रहा है कि डिबिया छोटा है, बागीचा से भी लग रहा है कि बागीचा जो है ना बाग से छोटा है, ये भी इसमें मुसग्गर है, ये भी, ये भी इसमें मुसग्गर है, ढोलक भी इसमें मुसग्गर है, लेकिन बाग, बाग देखिए, बाग से लग रहा है ना कि बाग बहुत बड़ा होगा, बाग से बड़ापन जाहिर हो रहा है, यानी कि बाग क्या हो जाएगा इसमें मुकब्बर। आगे बढ़ते हैं, प्रॉमिस क्या है? ऑप्शन ए में है नाविल, बी में है अफसाना, सी में है ड्रामा और डी में है मसनवी। तो आप लोगों को पता होगा ये स्टार्टिंग में ही सबसे पहला सवाल यही था, प्रॉमिस क्या है, और इसका आंसर मैं आप लोग को बताई भी कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी अफसाना। प्रॉमिस नाम का जो चैप्टर है ये एक अफसाना है। नज़्म आवारा किस मशहूर शायर की तख्लीक है? नज़्म आवारा, ये जो कविता है आवारा, इस नज़्म, इस कविता को किसने लिखा है? ऑप्शन ए में है जोश, बी में है मिजाज, सी में है इकबाल और डी में है शाद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 53 का ऑप्शन नंबर, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मिजाज लखनवी जो है ना नज़्म आवारा लिखे हैं। आगे बढ़ते हैं, मीर अनीस किस हैसियत से मशहूर है? ऑप्शन ए में है मरसिया गो, बी में है कसीदा गो, सी में है रुबाई गो और डी में है दास्तान गो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 54 का ऑप्शन नंबर ए मरसिया गो। मरसिया लिखने की वजह से मीर अनीस फेमस हुए थे, मशहूर हुए थे। Option number A is the right answer. किसी की मदह में जो नज़्म कही जाती है उसे क्या कहते हैं? किसी की मदह में जो नज़्म कही जाती है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है गज़ल, बी में है मसनवी, सी में है मर्सिया और डी में है कसीदा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कसीदा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56, इब्राहिम सक्का किसकी तख्लीक है? देखिए गलती से यहाँ पर मनफा टाइप हो गया है, यही होता है Urdu टाइपिंग में, बट कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर रहेगा इब्राहिम सक्का। इब्राहिम सक्का किसकी तख्लीक है, यानी कि किन की लिखी हुई है? ऑप्शन ए में है शफ़ी जावेद, बी में है सलाम बिन रज़ाक, सी में है वज़ीर आगा और डी में है मोहम्मद मोहसिन। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सलाम बिन रज़ाक, राइटर है इब्राहिम सक्का नाम के चैप्टर के। तो तख्लीक किसकी है? सलाम बिन रज़ाक की। Option number B is the right answer. Next question है कि हम बांसुरी पर मौत की डैश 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 है, यानी कि खाली जगह है, नगमा तेरा। दुरुस्त लफ्ज़ से मिसरा मुकम्मल कीजिए। ये खाली जगह पर क्या रहेगा बताइए। ऑप्शन ए में है सुनाते रहें, बी में है दिखाते रहें, सी में गाते रहें और डी में है खाते रहें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गाते रहें। हम बांसुरी पर मौत की गाते रहें नगमा तेरा। ये मैं आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ा रही थी तो हर मिसरा की तशरीह की हूँ, चाहे वो मिसरा गज़ल का हो, मरसिया का हो, हर एक मिसरा की तशरीह करके मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ और आप लोग पढ़े होंगे तो जानते होंगे। हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा, यानी कि option number C is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। मुतशायर किसकी लिखी हुई नज़्म है, यानी कि मुतशायर नाम का जो नज़्म है कविता, इसके राइटर कौन है, शायर कौन है। ऑप्शन ए में है इकबाल, बी में है अकबर इलाहाबादी, सी में है ज़फ़र कमाली और डी में है अमीक हनफी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ज़फ़र कमाली। मुतशायर नाम के इस चैप्टर के राइटर हैं, शायर हैं ज़फ़र कमाली। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में कौन सी नज़्म अमीक हनफी की है। लो भाई, यहीं पर ये यहाँ पर पूछा है कि मुतशायर किसकी लिखी हुई नज़्म है, तो ज़फ़र कमाली की। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि दर्ज ज़ैल में कौन सी नज़्म यानी कि कौन सी कविता अमीक हनफी की लिखी हुई है, आप लोगों को पता होगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, खेती। खेती जो है ना ये अमीक हनफी द्वारा लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब किसकी नज़्म है। देखिए यहाँ पर चैप्टर और राइटर का नाम लगातार पूछा गया है, यहाँ से आप लोगों को ध्यान में रखना है कि इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ देता है। या तो नज़्म कोई उठा लेगा और उसके राइटर का नाम पूछेगा, शायर का नाम पूछेगा, या फिर शायर दे देगा और उनके द्वारा लिखा गया नज़्म का नाम पूछेगा। जैसे कि यहाँ पर पूछ भी दिया है, शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब, ये जो नज़्म है कविता, ये किसकी नज़्म है, किसकी लिखी हुई कविता है। ऑप्शन ए में है इकबाल, बी में है यगाना चंगेज़ी, सी में है जोश और डी में है नासिर काज़मी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जोश मलिहाबादी। आगे बढ़ते हैं फटाफट। निश्तर पाश किसका शेरी मजमुआ है? ऑप्शन ए में है शाद आरफी, बी में है अमीक हनफी, सी में है यगाना चंगेज़ी और डी में है नासिर काज़मी। इसका सही आंसर होगा, सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यगाना चंगेज़ी। ख्याल की जमा क्या होगी? ख्याल की जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन बताना है। ऑप्शन ए में है ख्यालात, बी में अखवाल, सी में है ख्यालों और डी में है ख्यालातों। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ख्याल का जमा यानी कि बहुवचन होता है ख्यालात। ये भी मैं आप लोगों को बताई हूँ। आगे बढ़ते हैं।
गुलशन क्या है? ऑप्शन ए में है इसमें ज़र्फ़, बी में है इसमें आला, सी में है हासिल मसदर और डी में है सिफत। फटाफट आंसर बताएं। गुलशन जो है ना वो इसमें ज़र्फ़ है, यानी कि option number A is the right answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64 कि दिखाना का हासिल मसदर क्या है। दिखाना का हासिल मसदर आप लोगों को बताना है और हासिल मसदर किसे कहते हैं मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताई हूँ, तो बताइए क्या होगा। ऑप्शन ए में है दिखाओ, बी में है दिखाई, सी में है दिखावा और डी में है दिखना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दिखाना का हासिल मसदर होता है दिखावा। ठीक है, दिखावा। और दिखावा को पढ़ने के बाद ऐसा लग रहा है कि दिखावा असर खींच रहा है दिखाना का। ठीक है, यानी कि option number C is the right answer. देखिए Urdu ग्रामर का वन शॉट वीडियो देखिए, सारा कंफ्यूजन आप लोग का हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाने वाला है। Urdu ग्रामर के वन शॉट वीडियो में मैं आप लोगों को ऑलरेडी हर एक टॉपिक को पढ़ा चुकी हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगर नहीं देखें तो ज़रूर देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गालिब वजीफ़ा ख्वार हो दो शाह को दुआ, इस मिसरे में गालिब क्या है? गालिब वजीफ़ा ख्वार हो दो शाह को दुआ, ये जो लाइन है इसमें गालिब क्या है? ऑप्शन ए में है काफिया, बी में है रदीफ़, सी में है तखल्लुस और डी में है मतला। तो इसका सही आंसर होगा, बताइए फटाफट, option number C is the right answer, तखल्लुस। गालिब जो है वो तखल्लुस है। चालाक में चालाक क्या है? ऑप्शन ए में है इसमें आला, बी में इसमें ज़र्फ, सी में है इसमें सिफत और डी में है फेल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 66 का ऑप्शन नंबर सी सिफत। चालाक में चालाक क्या है, मतलब चालाक क्या है, सिफत है, यानी कि एडजेक्टिव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खालिद Urdu पढ़ता है, इस जुमले में Urdu क्या है? ऑप्शन ए में है मफऊल, बी में है फ़ाइल, सी में है फ़ेल और डी में है सिफत। तो इसका सही आंसर बताएं। खालिद Urdu पढ़ता है, इस सेंटेंस में Urdu क्या है? देखिए इसमें खालिद हो जाएगा फ़ाइल जो कि काम कर रहा है, पढ़ना हो जाएगा फ़ेल यानी कि क्रिया, पढ़ना क्या है काम है, तो पढ़ना हो जाएगा फ़ेल, और यहाँ पर पढ़ने का असर Urdu पर पड़ रहा है यानी कि Urdu हो जाएगा मफऊल। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि Urdu क्या है इस सेंटेंस में, तो Urdu मफऊल है, यानी कि option A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। काश राशिद यह मजमून पढ़ लेता, यह जुमला किस ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? काश राशिद यह मजमून पढ़ लेता, ये कौन सा टेंस है? ऑप्शन ए में है हाल, बी में है मुस्तकबिल, सी में है माजी बईद और डी में है माजी तमन्नाई। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, काश राशिद यह मजमून पढ़ लेता। यहाँ पर तमन्ना किया जाता है, क्या बोला जाता है उसको, हाँ एक्सपेक्ट किया जा रहा है, तमन्ना किया जा रहा है कि काश राशिद जो है ना यह मजमून पढ़ लेता, तो इसीलिए इसको क्या बोलेंगे, माजी तमन्नाई। Option number D is the right answer. Next question है कि कदीम की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है नई, बी में है जदीद, सी में है अच्छा और डी में है पुराना। तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर
Option number option number B, हाँ जदीद। कदीम का ज़िद यानी कि उल्टा होता है, जदीद। ये भी मैं आप लोग को बताई हूँ, Urdu ग्रामर पढ़ा रही थी तो वहाँ पर। अदल का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या होगा? एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ बताना है। ऑप्शन ए में है अदालत, बी में है मनसफ, सी में है इंसाफ और डी में है उशरत। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अदल का इंसाफ। Option number C is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं क्या कहलाता है? इसका आंसर तो बताई ही, पिछला तो पिछले क्वेश्चन में पूछा गया था यही वाला, तो इसका answer option number B is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। ख्वाजा हैदर अली आतिश में आतिश क्या है? ऑप्शन ए में है लक़ब, बी में है उर्फ़, सी में है तखल्लुस और डी में है ख़िताब। तो आप लोगों को पता होगा ख्वाजा हैदर अली आतिश में आतिश जो है ना वो तखल्लुस है, यानी कि option number C is the right answer. Next question है कि अता काकवी के क़ता तारीख़ का उन्वान क्या है? अता काकवी का जो क़ता तारीख़ है उसका उन्वान यानी कि टाइटल बताना है। ऑप्शन ए में है गम अरशद, बी में है गम राशिद, सी में है गम इरशाद और डी में है गम मुर्शिद। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन, इसका सही आंसर आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, हाँ option number A is the right answer, Gham Arshad. I hope आप लोग ए लगाए होंगे, बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। जयप्रकाश नारायण की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है ज़ीरादेई, बी में है शताब्दी आरा, सी में है सिमरिया और डी में है ताजपुर। तो जयप्रकाश नारायण की पैदाइश हुई थी शताब्दी आरा में। Option number B is the right answer. तशबीब किस सिन्फ का अंसुर है? तशबीब जो है ना वो किस के किस सिन्फ का आंसर यानी कि तत्व है बताना है। ऑप्शन ए में है कसीदा, बी में है मरसिया, सी में है मसनवी और डी में है गज़ल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कसीदा। कसीदा में तशबीब होना ज़रूरी होता है, तो तशबीब जो है ना वो कसीदा का एक अंसुर है। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि Urdu की पहली खुदनविश्त कौन सी है? ऑप्शन ए में है यादों की बारात, बी में है काला पानी, सी में है जहाज दानिश जहान दानिश और डी में है अमालनामा। बताएं Urdu की पहली खुदनविश्त कौन सी है? हाँ, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काला पानी जो है ना ये Urdu की पहली खुदनविश्त है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल कि जिलानी बानो का ताल्लुक़ कहाँ से है? ऑप्शन ए में है हैदराबाद, बी में है दिल्ली, सी में है लखनवी और लखनऊ, डी में है कराची। तो जिलानी बानो का ताल्लुक़ यानी कि संबंध है हैदराबाद से, यानी कि option number A is the right answer. Option number A हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल कि नज़्म आवारा किस मशहूर शायर की तख्लीक है? आवारा नाम का जो नज़्म है ये किसका लिखा हुआ है? ऑप्शन ए में है जोश, बी में है मिजाज, सी में है इकबाल और डी में अली सरदार जाफरी। ये क्वेश्चन एक बार पूछ चुका है लेकिन फिर भी यहाँ पर पूछा गया है, इसका आंसर आप लोग को पता होगा। Option number C is the right answer, C नहीं बी, सॉरी बी, मिजाज। मिजाज लखनवी द्वारा लिखा गया है नज़्म आवारा।
आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि बरक़ कलीसा किसकी तख्लीक है? ये सवाल नंबर 79 है। ऑप्शन ए में है जमील मजहरी, बी में है यगाना चंगेज़ी, सी में अकबर इलाहाबादी और डी में है अता काकवी। बरक़ कलीसा किसके द्वारा लिखा गया है? तो आप लोगों को पता होगा, ये जो है ना बरक़ कलीसा, ये लिखा गया है, बताए फटाफट, अकबर इलाहाबादी द्वारा, अकबर इलाहाबादी के द्वारा, यानी कि option number C is the right answer. Next question है कि इंसान हूँ प्याला व डैश नहीं हूँ मैं, मिसरा को मुकम्मल करे। सवाल नंबर 80 है, बताए इसका सही आंसर। ऑप्शन ए में है गौहर, बी में है सागर, बी सी में है पत्थर और डी में है शह, शह पर। तो इंसान हूँ प्याला व सागर नहीं हूँ मैं, तो option number B is the right answer, सागर होना चाहिए। यहाँ पर सागर भी गलत लिखा गया है, बट कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर क्या रहेगा 80 नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी, प्याला व सागर नहीं हूँ मैं, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा सलामत अली दबीर किसकी हैसियत, किस हैसियत से मशहूर हुए? ऑप्शन ए में है मरसिया गो, बी में है कसीदा गो, सी में है रुबाई गो और डी में है दास्तान गो। तो मिर्ज़ा सलामत अली दबीर जो है ना वो मशहूर हुए थे मरसिया गो से, यानी कि option number A is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर ए लगाए होंगे। अगर आप लोग अपने हिसाब से ऑप्शन नंबर ए लगाए हैं तो बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है सवाल नंबर 82 कि अखबार अखबार अल हिलाल की बानी कौन थे? अखबार अल हिलाल के बानी कौन थे? ऑप्शन ए में है शिबली नमानी, बी में है हसरत मोहानी, सी में है अबुल कलाम आज़ाद और डी में है हाली। तो इसका सही जवाब होगा option number C Abul Kalam Azad. अखबार अल हिलाल के बानी थे अबुल कलाम आज़ाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खाक ऐसी ज़िंदगी यह के डैश नहीं हूँ मैं, दुरुस्त लफ्ज़ से मिसरा मुकम्मल करें। ऑप्शन ए में है, मतलब यहाँ पर खाली जगह को भरना है, मिसरा बताइए, पूरा लाइन भर देना है आप लोगों को, ये आ, मतलब पूरा लाइन, ये जो लाइन है पूरा कर देना है इस खाली जगह को भरकर। ऑप्शन ए में है गौहर, बी में है पत्थर, सी में है सागर और डी में है नौकर। आप लोग पढ़े होंगे ये लाइन, खाक ऐसी ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं, यानी कि option number B is the right answer. ये सारा मतलब जितना भी मिसरा है गज़ल का ही हो या फिर मरसिया का हो, ये हर एक मिसरा की मैं तशरीह की हूँ, पढ़ाई भी हूँ, अगर पढ़े हैं तो आप लोग जानते होंगे। खाक ऐसी ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं, option number B is the right answer, पत्थर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 84 है कि खेती किसकी लिखी हुई नज्म है? ऑप्शन ए में है इकबाल, बी में अकबर इलाहाबादी, सी में है ज़फ़र कमाली और डी में है अमीर खनफी। देखिए ये दोबारा क्वेश्चन पूछ रहा है जबकि एक बार पूछा जा चुका है। इसका सही आंसर होगा option number D Amiq Hanafi. Option number D is the right answer, ये हो जाएगा। दर्ज ज़ैल में कौन सी नज़्म अली सरदार जाफरी की है? ऑप्शन ए में है मुतशायर, बी में है मेरा सफ़र, सी में है खेती और डी में है बरक़ कलीसा। तो बताइए दर्ज ज़ैल में कौन सी नज़्म अली सरदार जाफरी की है? इसका सही आंसर होगा, सही जवाब ऑप्शन नंबर बी मेरा सफ़र।
मेरा सफ़र हो जाएगा। Option number B is the right answer. अगला सवाल है कि कामिल इनकलाब किसका खुतबा है? ऑप्शन ए में है जयप्रकाश नारायण, बी में है महात्मा गांधी, सी में है राजेंद्र प्रसाद और डी में है सर सैयद अहमद खां। कामिल इनकलाब की बात आती है संपूर्ण क्रांति की, तो डायरेक्ट बात मतलब डायरेक्ट नाम आता है हमारे माइंड में किसका? जयप्रकाश नारायण का, यानी कि option number A is the right answer. कामिल इनकलाब जो है ना ये जयप्रकाश नारायण का खुतबा है और इनफैक्ट कामिल इनकलाब जो संपूर्ण क्रांति हुई थी वो जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में हुई थी। तो option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? अब इन चारों ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा लफ्ज़ जो है ना मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग है। ऑप्शन ए में है बाज़ार, बी में है इजहार, सी में है नेमत और डी में है इशारा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नेमत। Option number C is the right answer. अगला सवाल है कि स्कूल क्या है? देखिए स्कूल जगह का नाम है ना, तो बताइए स्कूल क्या है। ऑप्शन ए में है इसमें ज़र्फ़, बी में इसमें आला, सी में है हासिल मसदर और डी में है सिफत। स्कूल जगह का नाम है और जगह के नाम को कहते हैं हम लोग इसमें ज़र्फ़, यानी कि option number A is the right answer आप लोगों को दिखाई दे रहा है और आप लोगों को पता भी होगा। जगह या फिर वक्त के नाम को हम लोग इसम ज़र्फ़ कहते हैं, यानी कि option number A is the right answer. School जो है ना वो इसमें ज़र्फ़ है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में इसमें आला कौन है? ऑप्शन ए में है कफ़े गैर, बी में है सजावट, सी में है खूबसूरत और डी में है कुतुबखाना। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A. Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है? ऑप्शन ए में है इसमें आला, बी में इसमें ज़र्फ़, सी में है सिफत और डी में है फ़ेल। तो ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number option number C सिफत, यानी कि एडजेक्टिव है। ज़हीन तालिब इल्म यानी कि तालिब इल्म जो छात्र है वो ज़हीन है, यानी कि संगीन है, अपने पढ़ाई में एकदम मग्न है। तो ज़हीन क्वालिटी बताया, ज़हीन जो है ना ये क्वालिटी बता रहा है तालिब इल्म यानी कि छात्र की। Option number C is the right answer, सिफत यानी कि एडजेक्टिव हो जाएगा। अगला सवाल कि खालिद Urdu पढ़ता है, इस जुमले में पढ़ता है क्या है? खालिद Urdu पढ़ता है, इस सेंटेंस में पढ़ता है क्या है बताना है। ऑप्शन ए में है मफऊल, बी में है फ़ाइल, सी में है फ़ेल और डी में है इस्म। आप लोगों को पता होगा, एकदम हलवा क्वेश्चन है ये भी। पढ़ता है यानी कि पढ़ना क्या है, एक वर्ब है, काम है, और काम को ही Urdu में क्या कहते हैं? फ़ेल कहते हैं, यानी कि option number option number C is the right answer, fail. पढ़ना एक काम है, क्रिया है, और क्रिया को ही Urdu में फ़ेल कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, शकीला एक मिनट, शकील गालिब की गज़ल पढ़ रहा है, शकील गालिब की गज़ल पढ़ रहा है, यह जुमला किस ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? ये जो जुमला है सेंटेंस, ये कौन सा टेंस है, कौन से ज़माने से संबंधित है? ऑप्शन ए में है हाल, बी में है मुस्तकबिल, सी में है माजी बईद और डी में है माजी तमन्नाई। तो ज़रा अपना दिमाग लगाइए। शकील गालिब की गज़ल पढ़ रहा है यानी कि काम अभी हो रहा है, हाल ही में प्रेजेंट में ये काम हो रहा है, यानी कि ये जो टेंस है कौन सा टेंस है? हाल, यानी कि प्रेजेंट टेंस है। Option number A is the right answer, हाल हो जाएगा, ज़माना हाल है यानी कि प्रेजेंट टेंस, वर्तमान काल, अभी ये काम हो रहा है वर्तमान काल में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, बुलंदी की ज़िद क्या होगी? बुलंदी का उल्टा बताना है, उल्टा अर्थ रखने वाला लफ्ज़। ऑप्शन ए में है ऊंचाई, बी में है पस्ती, सी में है नशीब और डी में है फिराज। बुलंदी का अर्थ होता है ऊंचाई, तो इसका सही आंसर क्या होगा? उल्टा बताना है, उल्टा अर्थ रखने वाला लफ्ज़। बुलंदी का उल्टा पस्ती, यहाँ option number B is the right answer. आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाए होंगे, अगर आप लोग बी लगाए हैं तो बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है सवाल नंबर 94 कि वसे का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या होगा? अब एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ बताना है वसे का, तो बताएं। ऑप्शन ए में है अजीम, बी में है अरीज़, सी में है बुलंद और डी में है बाला। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अरीज़। Option number B is the right answer. अगला सवाल है कि वह एक अच्छा नात ख्वाह है। ऑप्शन ए, वह एक अच्छा नात ख्वाह है, इस जुमले में लाहका क्या है? लाहका बताना है, यानी कि वैसा हर्फ या फिर हर्फ का मजमुआ जो लास्ट में जाकर जुड़ जाता है और एक नया लफ्ज़ बना देता है, उसे कहते हैं हम लोग लाहका। तो वह एक अच्छा नात ख्वाह है, इसमें नात ख्वाह में लाहका होगा, क्योंकि वह में तो ला, लाहका नहीं हो सकता है, एक में भी लाहका नहीं हो सकता है, अच्छा में भी लाहका नहीं हो सकता है, नात ख्वाह में है तो नात ख्वाह में कौन सा लाहका है बताइए। ऑप्शन ए में है ख्वाह, बी में है नात, सी में है अच्छा और डी में है एक। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए ख्वाह, क्योंकि नात ख्वाह में नात के लास्ट में ख्वाह जाकर जुड़ गया है तो ख्वाह क्या हो गया, लाहका हो गया। नात ख्वाह, ख्वाह जुड़ जाने की वजह से एक नया लफ्ज़ बन गया है नात ख्वाह, तो ख्वाह option number A is the right answer, यही है लाहका। हाथ पाँव मारना का मतलब क्या होता है? हाथ पाँव मारना ये मुहावरा है, इसका अर्थ बताना है। ऑप्शन ए में है मतलब निकालना, बी में है फ़ायदा पहुंचाना, सी में है लड़ने को तैयार होना और डी में है कोशिश करना। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कोशिश करना। हाथ पाँव मारना का मतलब होता है पूरा कोशिश करना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आप लोग भी पूरा कोशिश कीजिए एकदम अपने एग्ज़ाम में टॉप ऑफ the best लाने के लिए। आगे बढ़ते हैं। बाल बाल बचना का मतलब होता है, ऑप्शन ए में है बेपरवाह होना, बी में है परेशान होना, सी में है खतरे के करीब आकर बचना और डी में है गुरूर करना। एकदम हलवा क्वेश्चन और आप लोगों को आंसर दिखाई भी दे रहा होगा। हाँ, option number C is the right answer, खतरे के करीब आकर बचना।
का मुहावरा होता है बाल बाल बचना। बाल बाल बचना मतलब जाकर मौत के मुंह में से निकल कर बाहर आना, बाल बाल बच गए, नहीं तो हम गिर जाते छत पर से नीचे, या फिर हम गड्ढे में गिर जाते, या फिर जो भी हो, या फिर हमको क्या हो जाता, हम हमारा एक्सीडेंट हो जाता, लेकिन हम बाल बाल बच गए। तो ये आप लोग सुने होंगे मुहावरा, ये भी फेमस है। तो इसका अर्थ होता है खतरे के करीब आकर बचना। आगे बढ़ते हैं। पूरा पूरा इंसाफ किस कहावत का मतलब होता है? पूरा पूरा इंसाफ, ये देखिए अर्थ दे दिया है और इसका मुहावरा पूछ रहा है, कहावत क्या होगा। ऑप्शन ए में है आम के आम गुठलियों के दाम, बी में है दूध का दूध पानी का पानी, <clears throat> सी में है आधा तीतर आधा बीटर, और डी में है ऊंची दुकान फीका पकवान। पूरा पूरा इंसाफ का कहावत बताना है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, दूध का दूध पानी का पानी, पूरा पूरा इंसाफ। आज ही मैं दूध का दूध और पानी का पानी कर देती हूँ, आप लोग सुने होंगे। तो इसका अर्थ क्या होता है? पूरा का पूरा इंसाफ। आज ही अभी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, कौन सही बोल रहा है और कौन गलत बोल रहा है, सारा का इंसाफ हो जाने वाला है। इस तरह का आप सुने होंगे। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> कीलोला का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? ऑप्शन ए में है खाना पकाने के लिए, बी में है रात के खाने के बाद नींद, सी में है दोपहर के खाने के बाद आराम, और डी में है सुबह नाश्ता के बाद काम। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, दोपहर के खाने के बाद आराम। कौन सा जुमला दुरुस्त है? अब यहाँ पर बताना है कि कौन सा जुमला, कौन सा वाक्य जो है वो सही है, दुरुस्त है। ऑप्शन ए में है मैं जा रहा हूँ, बी में है मैं जा रहे हैं, और सी में है हम जा रहा हूँ, और डी में है हम जाता हूँ। एकदम ये एकदम हलवा क्वेश्चन है, जुमला दुरुस्त करने वाला पूछता है ना, ये एकदम हलवा होता है। देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हाँ मैं जा रहा हूँ, क्योंकि मैं जा रहे हैं तो होता नहीं है, हम जा रहे, हम जा रहा हूँ ये भी नहीं होता है, हम जाता हूँ ये भी नहीं होता है। सही क्या होगा? मैं जा रहा हूँ। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। क्या बच्चे स्कूल चले गए? यह जुमला की कौन सी किस्म है? क्या बच्चे स्कूल चले गए? देखिए क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ये जुमला जो है सेंटेंस की कौन सी किस्म है, कौन सा टाइप है। ऑप्शन ए में है खबरिया, बी में है इस्ताजिया, इस्ताजबिया, और सी में है सवालिया, और डी में है फ़जाहिया। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी सवालिया, क्योंकि सवाल पूछा जा रहा है ना कि क्या बच्चे चले गए, सवाल पूछा जा रहा है, यानी कि ये जो जुमला है वो सवालिया जुमला है। जुमला की कौन सी किस्म है? सवालिया। आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। इनमें
से कदीम मसनवी कौन सी है? ऑप्शन ए में है कुतुब मिस्त्री, बी में है नौसरहार, सी में है गुलजार नसीम और डी में है सैरुल बयान। तो इसका सही जवाब बताएं फटाफट, कदीम मसनवी का नाम बताना है। सही जवाब हो जाएगा option number B Nausarhar. Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, जर्नलिस्ट रवि रंजन अजीज़ अहमद के कौन थे? ऑप्शन ए में है भाई, बी में है चचा, सी में है पुराने दुश्मन और डी में है पुराने दोस्त। रवि रंजन अजीज़ अहमद के कौन थे बताएं। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी पुराने दोस्त। जो रवि रंजन थे वो अजीज़ अहमद के पुराने दोस्त थे, जो कि एक शादी में गए थे अजीज़ अहमद, तो वहीं पर मुलाकात हुई थी रवि रंजन से। आगे बढ़ते हैं, Urdu मुअल्ला किसके खतूत का मजमुआ है? Urdu मुअल्ला जो है ना, ये खतूत का मजमुआ यानी कि किताब है, तो किसका है? ऑप्शन ए में है हसरत मोहानी, बी में है मिर्ज़ा गालिब, सी में है अबुल कलाम आज़ाद और डी में है अंसारी। इसका भी आंसर आप लोग को पता होगा। देखिए चैप्टर पढ़े हैं, ग्रामर पढ़े हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप लोग क्वेश्चन का आंसर सही सही बताएं ना, एकदम सही सही आप लोग बताएंगे अगर चैप्टर पढ़े हैं और Urdu ग्रामर पढ़े हैं तो। तो इसका सही जवाब होगा option number B Mirza Ghalib, जो है ना इन्हीं के खतूत का मजमुआ है Urdu मुअल्ला। आगे बढ़ते हैं, अकबर इलाहाबादी किस पर्चे के नौरत्नों में शुमार होते हैं? देखिए इसको मोस्ट vvi मतलब मोस्ट इम्पॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को जब पढ़ा रही थी तो बताई थी कि याद रखिएगा, अकबर जो है ना अवध पंच के नौ रत्नों में शुमार होते हैं, यानी कि option number B is the right answer. Toba Tek Singh किसका अफसाना है? ऑप्शन ए में है शफ़ी जावेद, बी में है कृष्ण चंद्र, सी में है सादत हसन मंटू और डी में है बेदी। इसका भी आंसर साफ साफ हमारे आंखों के सामने है। टोबा टेक सिंह ये जो अफसाना है, कहानी, ये लिखा गया है सादत हसन मंटू के द्वारा, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, फजीलत की जमा क्या होगी? फजीलत की जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन बताना है। ऑप्शन ए में है अफजल, बी में है फ़ज़ाइल, सी में है फाजिल और डी में है फजूल। तो फजीलत की जमा यानी कि बहुवचन होता है फ़ज़ाइल। Option number B is the right answer, फ़ज़ाइल हो जाएगा। I hope आप लोग बी लगाए होंगे, अगर बी लगाए हैं तो बिल्कुल सही जवाब है। अगर आप लोग का गलत हो जा रहा है तो निराश नहीं होना है, सही आंसर याद करते चलना है। आगे बढ़ते हैं, मस्जिद क्या है? ऑप्शन ए में है इसमें ज़र्फ़, बी में इसमें आला, सी में है हासिल मसदर और डी में है सिफत। मैं आप लोग को बताई हूँ ना कि किसी भी जगह या फिर वक्त के नाम को हम लोग इसमें ज़र्फ़ कहते हैं, तो यहाँ पर मस्जिद क्या हो जाएगा? मस्जिद हो जाएगा इसमें ज़र्फ़, जो कि जगह का नाम है। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि अता को फ़िक्र हुई उसको साल रुहलत की, अता को फ़िक्र हुई उसकी साल रुहलत की, इस मिसरे में अता क्या है? ऑप्शन ए में है काफिया, बी में है रदीफ़, सी में है तखल्लुस और डी में है मतला। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी तखल्लुस। अता को फ़िक्र हुई उसके साल रुहलत की, यानी कि अता काकवी जो है ना अपना नाम यूज़ किए हैं, तखल्लुस यूज़ किए हैं अता, तो अता क्या होगा? तखल्लुस होगा। आगे बढ़ते हैं, आपकी
बातें मेरे लिए हौसला बख्श हैं, इस जुमले में लाहका क्या है? आपकी बातें मेरे लिए हौसला बख्श है, इसमें जो लाहका बताना है जो कि लास्ट में जाकर जुड़कर अर्थ बदल देता है। तो देखिए आप में तो लाहका होगा नहीं, की में तो लाहका होगा नहीं, बातें में भी लाहका नहीं होगा, मेरे में भी लाहका नहीं होगा, लिए में भी लाहका नहीं होगा, हौसला बख्श, हाँ इसमें लाहका होगा। हौसला बख्श में हौसला के लास्ट में जाकर कौन जुड़ गया है? बख्श जुड़ गया है, इसलिए एक नया लफ्ज़ बन गया है हौसला बख्श। तो बख्श क्या कहलाएगा? आप लोगों का लाहका कहलाएगा। तो देखिए कौन से ऑप्शन में बख्श है, तो ऑप्शन नंबर बी में बख्श दिखाई दे रहा है, यानी कि option number B is the right answer. Bakhsh last में जाकर जुड़ जाने की वजह से हौसला बख्श बन गया, एक नया लफ्ज़ बन गया है, तो बख्श हो गया लाहका। आगे बढ़ते
सवाल है कि सीने पर सांप लोटना का मतलब क्या होता है? अर्थ बताना है, जो कि जो कि ये मुहावरा है सीने पर सांप लोटना। ऑप्शन ए में है मतलब निकालना, बी में है हसद करना, सी में है लड़ने को तैयार होना और डी में है रंजीदा होना। बताएं सीने पर सांप लोटने का अर्थ क्या होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हसद करना। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, आस्तीन चढ़ाना का मतलब क्या होता है? आस्तीन चढ़ाना मुहावरा है, इसका अर्थ बताना है। ऑप्शन ए में है लड़ने को तैयार होना, बी में है परेशान होना, सी में है कपड़े उतारना और डी में है गुरूर करना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए लड़ने को तैयार होना, आस्तीन चढ़ाना यानी कि लड़ने को तैयार हो जाना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाजीगर का मतलब क्या होता है? बाजीगर का अर्थ बताना है। आप लोग गाना सुने हैं ना कि बाजीगर ओ बाजीगर, तो गाना तो आप लोग सुने होंगे, लेकिन बाजीगर का अर्थ बता दीजिए आप लोग, क्योंकि बहुत कम लोग बाजीगर का अर्थ जानते हैं। बताएं। ऑप्शन ए में है खाना पकाने वाला, बी में है तमाशा दिखाने वाला, सी में है खिलौने बेचने वाला और डी में है शिकारी। बताइए बाजीगर किसे कहते हैं? अगर आप लोग को पता नहीं होगा तो आज पता चल ही जाएगा कि बाजीगर का मतलब क्या होता है। देखिए बाजीगर का अर्थ होता है शिकारी, यानी कि option number D is the right answer, शिकारी। वाह इरफान खेल में जीत गया, ये जुमला की कौन सी किस्म है? वाह इरफान खेल में जीत गया, ये जो जुमला है ये जुमला की कौन सी किस्म है, कौन सा टाइप है? ऑप्शन ए में है खबरिया, बी में इस्तिजाबिया, सी में है अमरिया और डी में है फ़जाहिया। आप लोगों को पता होगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है फ़जाहिया, क्योंकि वाह इरफान खेल में जीत गए, यहाँ पर इमोशन है वाह, ठीक है, तो वाह इरफान खेल में जीत गए क्या है? फ़जाहिया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, अगला सवाल है सवाल नंबर 115, किसी चीज़ की निस्बत बावजूद इल्म के अपनी नावा, नावाकफियत करना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए में तजाहिल आरफाना, बी में है हुस्न तालील, बी में है मुबालगा और डी में है कनाइया। तो इसका सही जवाब होगा option number option number A तजाहिल आरफाना। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, शेर में किसी तारीख़ी वाक़ये का बयान क्या कहलाता है? शेर में किसी तारीख़ी वाक़ये यानी कि जो हिस्टोरिकल घटना है उसको अगर बयान कर दिया जाए तो वो क्या कहलाता है? <clears throat> तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तलमीह। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, किस लफ्ज़ का मानी समंदर होता है?
किस लफ्ज़ का मानी समंदर होता है बताना है। 117 नंबर सवाल है यहाँ पर, 117। हाँ, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बहर, ये हो जाएगा option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर मिटक भी गया है थोड़ा सा, बट कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है टोबा टेक सिंह क्या है? ऑप्शन ए में है नाविल, बी में है अफसाना, सी में है ड्रामा और डी में है इंशाइया। तो टोबा टेक सिंह जो है ना वो एक अफसाना है, आप लोगों को पता होगा, कहानी। आगे बढ़ते हैं, हिजरत का ताल्लुक किस सिन्फ से है? सिफत लिखा गया है, किस सिन्फ से है? तो हिजरत का ताल्लुक, हिजरत क्या है? अफसाना है कि खुद नविश्त है कि इंशाइया है कि ड्रामा है? आप लोगों को पता होगा हिजरत जो है ना वो एक इंशाइया है। तो option number C is the right answer, इंशाइया। Question number 120 कि बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक किसका मजमून है? ये जो मजमून है, निबंध आप बोल सकते हैं चैप्टर, बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक, ये किसका लिखा हुआ है? ऑप्शन ए में है अहमद जमाल पाशा, बी में है सैयद सुलेमान नदवी, सी में है वज़ीर आगा, डी में है शफ़ी जावेद। इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Syed Sulaiman Nadvi द्वारा लिखा गया है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक नाम का मजमून। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, कसीदा तज़हीक रोज़गार किस शायर से मंसूब है? ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, बी में है ज़ौक़ दहलवी, सी में है शौक़ लखनवी और डी में है गालिब। कसीदा जो तज़हीक रोज़गार है किसके द्वारा लिखा गया है, इसके राइटर कौन है? तो इसका सही जवाब होगा option number A Mirza Mohammad Rafi Sauda. आगे बढ़ते हैं, Urdu का पहला खाका निगार कौन है? ऑप्शन ए में है फ़रहतुल्लाह बेग, बी में है मौलवी अब्दुल हक, सी में है मंटू और डी में है बेदी। तो Urdu का पहला खाका निगार कौन सा है ये भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ और आप लोगों को डायरेक्ट आंसर साफ साफ दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर। Option number A is the right answer, Farhatullah Baig Urdu के Urdu का पहला खाका निगार है। आगे बढ़ते हैं, मिजाज लखनवी का असल नाम बताएं। ऑप्शन ए में है, अच्छा यहाँ पर एक और सवाल बन सकता है, Urdu का पहला खाका निगार कौन है? फ़रहतुल्लाह बेग। और Urdu का पहला खाका कौन सा है? तो नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी जुबानी। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि Urdu का पहला खाका कौन है। ऑप्शन में दिया रहेगा नज़ीर अहमद की कहानी, उसको आप लोग को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, मिजाज लखनवी का असल नाम बताएं। ऑप्शन ए में है अनवारुल हक, बी में है इफ्तिखारुल हक, सी में है इसरारुल हक और डी में है अबरारुल हक। तो इसका सही जवाब होगा option number C Israrul Haq. Mizaj Lucknowi का रियल नेम है इसरारुल हक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस शायर का ताल्लुक बिहार से है? ऑप्शन ए में है अता काकवी, बी में है अली सरदार जाफरी, सी में अकबर इलाहाबादी और डी में है जोश मलिहाबादी। तो वो शायर का नाम है अता काकवी। अता काकवी का ताल्लुक जो है ना वो बिहार से है। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 125 की अदब के अदब ने दिल के तकाजे, के नहीं रहेगा यहाँ पर, ने रहेगा, ठीक है। अदब ने दिल के तकाजे डैश डैश क्या क्या, मिसरा मुकम्मल कीजिए।
ऑप्शन ए में है गिराए हैं, बी में है उठाए हैं, सी में है संभाले हैं और डी में है दिखाए हैं। बताइए यहाँ पर खाली जगह पर क्या रहेगा? अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या, यानी कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, उठाए हैं क्या क्या रहेगा यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिर्ज़ा सलामत अली दबीर किस हैसियत से मशहूर हुए? ऑप्शन ए में है मरसिया गो, बी में है कसीदा गो, सी में है रुबाई गो, डी में है दास्तान गो। ये क्वेश्चन पीछे पूछा जा चुका है और इसका जवाब भी आप लोगों को पता होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, मरसिया गो। आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में कौन सा नाम कुन्नियत कहलाएगा? ऑप्शन ए में है रुस्तम हिंद, बी में है नज़मु नज़मुद्दौला, बी में है इब्न मरियम और डी में है फ़ख्र। तो बताएं कौन सा नाम कुन्नियत है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इब्न मरियम। कुनियत किसे कहते हैं? जो अपने वालिदीन यानी कि माता पिता या फिर किसी दूसरे के संबंध से रखा जाए, ताल्लुक़ के वजह से रखा जाए। इब्न मरियम यानी कि मरियम का बेटा, सन ऑफ मरियम, किसको कहा जाता है? ईसा अलैहिस्सलाम को। तो ईसा ईसा अलैहिस्सलाम का नाम है, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को इब्न मरियम भी कहा जाता है क्योंकि ये उनके वालिदीन से ताल्लुक़ रखता है। तो option number C is the right answer हो गया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ख़िज़ा की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है बहार, बी में है बरसात, सी में है पतझड़ और डी में है अंधेरा। ख़िज़ा का ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला लफ्ज़ बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बहार। ख़िज़ा का उल्टा ज़िद क्या होगा? बहार। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिट्टी का तेल किसका मजमून है? ऑप्शन ए में है अहमद जमाल पाशा, बी में ख्वाजा हसन निज़ामी, सी में वज़ीर आगा, डी में शफ़ी जावेद। साफ साफ आंसर दिख रहा है option number B, Khwaja Hasan Nizami. Rajab Ali Beg Surur से कौन सी किताब मंसूब है? ऑप्शन ए में है नौ तर्ज मरसे, बी में है गंज खूबी, सी में है फसाना अजायब और डी में है बाग़ बहार। तो रजब अली बेग सुरूर जो है ना, इनकी लिखी हुई दास्तान या फिर आप बोल सकते हैं किताब है फसाना अजायब, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। बाग़ बहार में अंधे फ़कीर का ताल्लुक़ किस मुल्क से था? ऑप्शन ए में है अरब, बी में है शाम, सी में है हिंदुस्तान और डी में है चीन। ये भी मैं आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ा रही थी तो इम्पोर्टेंट समझते हुए बताई थी कि याद रखना है आप लोगों को, बाग़ बहार में जो अंधे फ़कीर का ताल्लुक़ है, संबंध, वो कहाँ से, किस मुल्क से रहता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हिंदुस्तान से। वो हिंदुस्तानी फ़कीर रहता है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है 132 नंबर कि सैयद सुलेमान नदवी की जाय पैदाइश कहाँ है, यानी कि सैयद सुलेमान नदवी जो है ना किस जगह पर पैदा हुए बताना है। ऑप्शन ए में है नदवा, बी में है पूना, सी में है दसना और डी में है कराची। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, दसना।
अगला सवाल है कि नज़्म गुफ्तगू किस मशहूर शायर की तख्लीक है? गुफ्तगू नाम का ये जो नज़्म है, कविता, इसके शायर कौन है बताना है। ऑप्शन ए में है जोश, बी में है मिजाज, सी में है इकबाल और डी में है अली सरदार जाफरी। इसका सही जवाब हो जाएगा option number D, Ali Sardar Jafri की लिखी हुई नज़्म है गुफ्तगू। आगे बढ़ते हैं। नाक में दम करना का मतलब होता है। ऑप्शन ए में बेपरवाह होना, बी में है परेशान करना, सी में है नाक में दवा डालना और डी में है गुरूर करना। <laughs> तो बताएं नाक में दम करना का अर्थ क्या है? देखिए ऑप्शन कैसे बनाया है, सी में नाक में दम दवा डालना। <laughs> तो इसका सही आंसर बताएं फटाफट, नाक में दम करना का मतलब क्या होता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, परेशान करना। सुने भी होंगे आप लोग कि ये तो नाक में दम करके रख दिया है जब से आया है तब से। तो इसका मतलब क्या होता है, नाक में दम करने का अर्थ परेशान कर देना, यानी कि जब से आया है तब से परेशान करके रख दिया है। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, ज़ोहराना का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? ऑप्शन ए में है खाना पकाने वाला, बी में है सुबह का नाश्ता, सी में है दोपहर का खाना और डी में है रात का खाना। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दोपहर का खाना। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि ज़रूरत के लिहाज से बहुत कम मिलना किस कहावत का मतलब होता है? अर्थ दे दिया है कि ज़रूरत के लिहाज से बहुत कम मिलना, इसका अब मुहावरा बताना है, कहावत बताना है। ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। ऑप्शन ए में है ऊँट के मुंह में ज़ीरा, बी में है आम के आम गुठलियों के दाम, सी में है आधा तीतर आधा बीटर और डी में है ऊंची दुकान फीकी पकवान। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताएं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऊँट के मुंह में ज़ीरा। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर एक सौ वन हंड्रेड थर्टी एट, पंडित दयाशंकर नसीब में नसीम क्या है? ऑप्शन ए में है लक़ब, बी में है उर्फ़, सी में है तखल्लुस और डी में है खिताब। तो पंडित दयाशंकर नसीब में जो है ना नसीम, वो एक तखल्लुस है। Option number C is the right answer. Question number one hundred thirty nine कि किस लफ्ज़ का मानी ख़त होता है? ऑप्शन ए में है मज़मून, बी में है मकतूब, सी में है मफ़हूम और डी में है मंशूर। तो मैं आप लोगों को बताई हूँ कि मकतूब का अर्थ होता है ख़त। मकतूब बोलिए या फिर ख़त बोलिए, बात एक ही है, यानी कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, इनमें से ज़रीफ़ाना नज़्म कौन सी है? ऑप्शन ए में है खेती, बी में है मेरा सफ़र, सी में है मुतशायर और डी में है गम अरसद। बताइए ज़रीफ़ाना नज़्म बताना है जिसको पढ़ने के बाद हंसी आए, मतलब हंसी मजाक वाली नज़्म कविता कौन सी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुतशायर। मुतशायर में जो मुतशायर होते हैं, बनावटी शायर, उनका मजाक उड़ाया गया है और इसमें जब आप लोग पढ़ेंगे तो थोड़ी इसमें हंसी मजाक भी है, यानी कि option number C is the right answer. Eugenio Montale बे एक मिनट, यहाँ पर बे क्यों लिखा गया है, गलत टाइप हो गया है। यूजीनो मोन्ताले किस ज़ुबान के शायर हैं? ऑप्शन ए में है अंग्रेज़ी, बी में है फ्रांसीसी, सी में है इतालवी और डी में है जापानी। तो यूजीनो मोन्ताले जो है ना वो शायर हैं इतालवी ज़ुबान के, और ये जो नज़्म लिखे हैं वो भी इतालवी ज़ुबान में ही लिखे थे, लेकिन ज़ाहिदा ज़ैदी ने इतालवी ज़ुबान से Urdu ज़ुबान में ट्रांसलेट किया। तो यूजीनो मोन्ताले याद रखिएगा किस ज़ुबान के शायर हैं, तो इतालवी यानी कि इटालियन भाषा के। आगे बढ़ते हैं।
अब अगला सवाल है कि किसी शख्स की तहरीरी तस्वीर कशी क्या कहलाती है? ऑप्शन ए में है अफसाना, बी में है ड्रामा, सी में है हाकिम और डी में है खुदनविश्त। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, खुदनविश्त। किसी शख्स की तहरीरी तस्वीर कशी खुदनविश्त कहलाती है। अगर मैं आप लोग को अपनी भाषा में समझाऊँ, अपनी ज़ुबान में, तो खुदनविश्त जो राइटर होता है ना, मुसन्निफ़, वो अपनी ही ज़िंदगी के बारे में तहरीर कर दे, लिख दे, अपनी ही ज़िंदगी की तस्वीर कशी पेश कर दे, उसी को कहते हैं हम लोग खुद नविश्त। Option number D is the right answer. जो राइटर है, लेखक, वो अपनी ही ज़िंदगी के बारे में लिख कर बता दे, उसको कहते हैं खुद नविश्त। आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी किसका लिखा हुआ खाका है? ये आप लोग के ट्वेल्थ क्लास की Urdu में फर्स्ट ही चैप्टर पढ़ना है, जिसका नाम है नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, और ये खाका है। और इस खाका यानी कि इस चैप्टर के राइटर कौन है आप लोगों को पता होगा। देख लेते हैं ऑप्शन। ऑप्शन ए में है मौलवी अब्दुल हक, बी में है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, सी में है रशीद अहमद सिद्दीकी और डी तो मिटक चुका है तो इसको हटा देते हैं। ऑप्शन नंबर डी रिजेक्ट करते हैं। इन तीनों में बता दीजिए सही आंसर क्या होगा, मौलवी अब्दुल हक की, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की, रशीद अहमद सिद्दीकी। तो आप लोगों को पता होगा, एकदम हलवा क्वेश्चन है ये भी, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग यानी कि option number B is the right answer. Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी नाम के इस चैप्टर के यानी कि इस खाका के राइटर कौन है, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, सैयद सुलेमान नदवी किसके शागिर्द थे? ऑप्शन ए में है सर सैयद अहमद खां, बी में है मोहम्मद हुसैन आज़ाद, सी में है शिबली नुमानी और डी में है अबुल कलाम आज़ाद। तो इसका सही आंसर होगा option number C, Shibli Nomani. Syed Sulaiman Nadvi जो है ना वो शिबली नुमानी के शागिर्द यानी कि स्टूडेंट थे और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, दो तीन बार पूछा गया है, तो इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनफैक्ट जितना भी करा रही हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसमें भी जो मैं आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट बता दे रही हूँ ना उसको अभी के अभी तुरंत माइंड में फिट कर लीजिए। तो सैयद सुलेमान नदवी याद रख लीजिए किसके शागिर्द किसके स्टूडेंट है, तो शिबली नुमानी। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, इंशाइया की सिन्फ डॉट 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 यानी कि यहाँ पर खाली जगह है, मोड़ की पैदावार है, खाली जगह पर क्या रहेगा आप लोग को बताना है। ऑप्शन ए में है रस्मी, बी में है गमगीन, सी में है शगुफ्ता और डी में है संजीदा। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ और इम्पॉर्टेंट समझते हुए बताई थी कि इंशाइया जो है ना वो शगुफ्ता मोड़ की पैदावार है, यानी कि option number C is the right answer. यहाँ पर क्या रहेगा, शगुफ्ता रहेगा।
ठीक है, इंशाइया शगुफ्ता मोड़ की पैदावार है। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, मीर अमन ने बाग़ बहार की तरफ से कितने रुपए का इनाम पाया? मीर अमन दहलवी जो है ना, वो जब बाग़ बहार लिखे थे, बाग़ बहार नाम का दास्तान, तो बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ। तो वो दास्तान बाग़ बहार लिखने की वजह से मीर अमन को कितने रुपए का इनाम मिला, बताना है आप लोगों को। ऑप्शन ए में है दो सौ रुपये, बी में है पाँच सौ रुपये, सी में है एक सौ रुपये और डी में है चार सौ रुपये। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच सौ रुपये मिला था मीर अमन दहलवी को बाग़ बहार लिखने की वजह से। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, मैं यूनिवर्सिटी में का ताल्लुक किस सिन्फ से है? यानी कि जो चैप्टर है मैं यूनिवर्सिटी में, ये क्या है, इसका ताल्लुक संबंध किस कैटेगरी से है? ये चैप्टर अफसाना है कि खुदनविश्त है कि खाका है कि मकतूब है, बताएं। तो आप लोग को पता होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, खुदनविश्त। मैं यूनिवर्सिटी में ये जो है ना खुदनविश्त है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न सवाल नंबर 148 है कि किस लफ्ज़ का मानी चीर फाड़ करने वाला है? कौन से लफ्ज़ का मानी होता है चीर फाड़ करना? देखिए ऑप्शन ए में है मुशाता, बी में है ज़राह, सी में है ज़वाल और डी में है जमाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जराह का मानी होता है चीर फाड़ करने वाला। आगे बढ़ते हैं, अब अगला सवाल है कि गुबार खातिर के मकतूब अलैह कौन है? गुबार खातिर नाम का ये जो ख़त है मकतूब, तो इस मकतूब के मकतूब अलैह बताना है, यानी कि ख़त पाने वाला इंसान जिसके लिए ख़त लिखा गया है वो इंसान कौन है। ऑप्शन ए में है इकबाल, बी में है शिबली नमानी, सी में है हबीबुर रहमान खां शेरवानी और डी में है हाली पानी पस्ती। तो इसका सही जवाब आप लोगों को पता होगा ऑप्शन नंबर सी, हबीबुर रहमान खां शेरवानी को ये ख़त लिखा गया है। यानी कि मकतूब अलैह कौन है, ख़त पाने वाले इंसान कौन है, हबीबुर रहमान खां शेरवानी, इन्हीं के लिए ख़त लिखा गया था। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, ऊद हिंदी और Urdu मुअल्ला का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है? ऊद हिंदी और Urdu मुअल्ला ये दोनों का संबंध किस कैटेगरी से है? ऑप्शन ए में है इंशाइया, बी में है सवाना, सी में है खुतूत और डी में है अफसाना। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, आप लोग को पता होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खुतूत। खुतूत का मजमुआ है ये दोनों, ऊद हिंदी और Urdu मुअल्ला, ये दोनों खुतूत यानी कि ख़त का किताब है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कि दर्ज ज़ैल में से कौन सी किताब मौलाना आज़ाद की है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की कौन सी किताब है? इन चारों ऑप्शन में से आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है गुबार खातिर, बी में है ऊद हिंदी, सी में है ज़ेर लब और डी में है Urdu मुअल्ला। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, गुबार खातिर। I hope option number A आप लोग लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, अजीज़ अहमद किस अफसाने का किरदार है? ऑप्शन ए में है इब्राहिम सक्का, बी में है भूले बिसरे गीत, सी में है प्रॉमिस और डी में है टोबा टेक सिंह। बताइए अजीज़ अहमद किस अफसाने, किस कहानी के कैरेक्टर हैं, बताना है।
ये भी एकदम आप बोल सकते हैं। अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं ना तो सारे क्वेश्चन का आंसर एकदम सही सही आप लोग बता देंगे। Urdu ग्रामर पढ़े हैं तो ग्रामर से क्वेश्चन जो पूछा गया है उसका एकदम सही सही आंसर बता देंगे। तो ऑल चैप्टर में पढ़ा चुकी हूँ, ऑल ग्रामर का टॉपिक पढ़ा चुकी हूँ, हर एक चीज़ अगर, हर एक चीज़ अगर आप लोग पढ़े हैं तो एकदम सही सही आप लोग लगा भी रहे होंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भूले बिसरे गीत। सैयद अजीज़ अहमद जो है ना वो भूले बिसरे गीत नाम के कहानी यानी कि अफसाना के किरदार है, कैरेक्टर है। आगे बढ़ते हैं, खलीलुर रहमान आज़मी का शायरी, शायरी मजमुआ कौन है? खलीलुर रहमान आज़मी का शायरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब का नाम बताना है। देखिए ऑप्शन ए में है कागज़ी पैरहन, बी में है तसलीस हयात, सी में है गुल नगमा और डी में है परवाज़। बताइए खलीलुर रहमान आज़मी का शायरी का मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब कौन सा है इन चारों ऑप्शन में से? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कागज़ी पैरहन। कागज़ी पैरहन जो है ना ये शेर व शायरी का किताब है खलीलुर रहमान आज़मी का। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस शायर को गालिब शकन कहा जाता है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कितना बार पूछा गया है। ऑप्शन ए में है अली सरदार जाफरी, बी में है परवेज़ शाहदी, सी में है यगाना चंगेज़ी और डी में है जमील मजहरी। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? हाँ, option number C is the right answer, Yegana Changezi. In fact ये पिछला, पिछले क्वेश्चन में पूछा भी गया था, एक बार और पूछा जा चुका है, तो इसको इंपॉर्टेंट समझते हुए याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, हिजरत का ताल्लुक किस सिन्फ से है? अब हिजरत नाम का जो चैप्टर है ये क्या है, इसका संबंध किस कैटेगरी से है? ऑप्शन ए में है अफसाना, बी में है इंशाइया, सी में है दास्तान और डी में है खुतबा। तो आप लोग को पता होगा हिजरत जो है ना, ये हिजरत नाम का चैप्टर ये एक इंशाइया है, यानी कि option number B is the right answer, इंशाइया। आगे बढ़ते हैं, यारब चमन नज़्म को गुलजार इरम कर दे किसका लिखा हुआ मरसिया है? ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा दबीर, बी में है मीर अनीस, सी में है जमील मुजहरी और डी में है मिर्ज़ा गालिब। मीर अनीस का, यानी कि option number B is the right answer, Mir Anis द्वारा लिखा गया है ये मरसिया यारब चमन नज़म को गुलजार इरम कर। Option number B I hope लगाए होंगे, बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि नज़्म मेरा सफ़र किसकी तख्लीक है? मेरा सफ़र नाम जो का ये नज़्म है, कविता है, इसके राइटर कौन है? ऑप्शन ए में अमीक खनफी, बी में है अली सरदार जाफरी, सी में अता काक-, काकवी और डी में है मिर्ज़ा गालिब। इसका सही जवाब हो जाएगा option number B Ali Sardar Jafri. Next question कि अदब ने दिल के तकाज़े डैश डैश है, यानी कि यहाँ पर खाली जगह है, है क्या क्या, मिसरा मुकम्मल करना है, खाली जगह पर क्या रहेगा? तो अदब ने दिल के तकाज़े उठाए हैं क्या क्या, पढ़े होंगे आप लोग मिसरा, यानी कि option number B is the right answer, यहाँ पर उठाए रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। इनमें ज़रीफ़ाना नज़्म कौन सी है? ऑप्शन ए में है खेती, बी में है मेरा सफ़र, सी में है मुतशायर और डी में है गम। तो ज़रीफ़ाना नज़्म किसे कहते हैं? जिसमें हंसी मजाक हो, कमेंट हो। तो इन चारों ऑप्शन में से आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा साफ साफ आंसर ऑप्शन नंबर सी मुतशायर। मुतशायर नाम का जो नज़्म है कविता, इसमें मतलब हंसी मजाक वाली बात की गई है, मुतशायर का मजाक वगैरह उठा उड़ाया गया है, यानी कि ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब किसकी नज़्म है। अब शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब नाम का ये जो कविता है ये किसके द्वारा लिखा गया है बताना है। ऑप्शन ए में है मिजाज लखनवी, बी में है जोश मलिहाबादी, सी में है साहिर लुधियानवी, डी में है अल्लामा इकबाल। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी जोश मलिहाबादी। जोश मलिहाबादी की नज़्म है शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि इनमें से कौन सा शायरी मजमुआ यगाना चंगेज़ी का है। ऑप्शन ए में है पत्थर की दीवार, बी में है निश्तर यास, निश्तर यास यहाँ पर पास लिखा गया यास रहेगा, सी में है नई दुनिया को सलाम और डी में है नया अहदनामा। तो बताएं यगाना चंगेज़ी का शेरी मजमू यानी कि शेर व शायरी की किताब का नाम बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी निश्तर यास। Option number B is the right answer. अगला सवाल है कि अकबर इलाहाबादी किस पर्चे के नौ रत्नों में शुमार किए जाते हैं। तो आप लोग जानते हैं Awadh Panch. Option number C is the right answer. एक सौ बासठ का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी अवध पंच, याद रखना है। अगला सवाल है कि यूजीनो मोन्ताले किस ज़ुबान के शायर हैं। आप लोगों को बताई ही इतालवी ज़ुबान के शायर हैं। अगला सवाल है कि किसी शख्स की तहरीरी तस्वीर कसी क्या कहलाती है। देखिए वही सवाल घुमा फिरा कर फिर से पूछ दिया है, खुद नविश्त। आगे बढ़ते हैं, नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी खाका है मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का। हाँ, यहाँ पर अब पूछा है क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासठ है कि सी पारा दिल किसकी तसनीफ़ है। ऑप्शन ए में है ख्वाजा हसन निज़ामी, बी में है अहमद जमाल पाशा, सी में है हाली पानी चिश्ती और डी में है रॉकफेलर। तो सी पारा दिल जो है ना ये तसनीफ़ यानी कि क्रिएशन है ख्वाजा हसन निज़ामी की। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि सैयद सुलेमान नदवी किसके शागिर्द थे। अरे ये तो क्वेश्चन पूछा ही था, फिर से पूछ दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number C Shibli Nomani. आगे बढ़ते हैं, इंसाइया की सिन्फ में, इंसाइया की सिन्फ जो है वो शगुफ्ता मोड़ की पैदावार है। ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि अहमद जमाल पाशा कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए में है औरंगाबाद, बी में है इलाहाबाद, सी में है अजीमाबाद और डी में है मुर्शिदाबाद। बताएं, ये सवाल पूछा है कि अहमद जमाल पाशा कहाँ पैदा हुए। आंसर आप लोगों को पता होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा option number B Allahabad. Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, मीर अमन ने बाग़ बहार की तरफ से कितने रुपए का इनाम पाया? आप लोगों को मैं बताई ही पाँच सौ रुपये। ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तर था ना, अब यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है एक सौ इकहत्तर। एक सौ इकहत्तर नंबर सवाल है कि टोबा टेक सिंह किसका अफसाना है? ऑप्शन ए में है राजेंद्र सिंह बेदी, बी में है सादत हसन मंटू, सी में है कृष्णचंद्र और डी में इस्मत चुगताई। तो टेबा टोबा टेक सिंह ये जो अफसाना है कहानी, ये किसका है आप लोग बताएं। टोबा टेक सिंह ये जो अफसाना है ये लिखा गया है सआदत हसन मंटू के द्वारा, यानी कि option number B is the right answer, Saadat Hasan Manto. अगला सवाल, सवाल नंबर 172 कि रात शहर और मैं किसका अफसानवी मजमुआ है? ये जो अफसानी मजमुआ कहानी का किताब है किसका है? ऑप्शन ए में है शफ़ी जावेद, बी में है शफ़ी मशहदी, सी में है जिलानी बानो और डी में है सलाम बिन रज़ाक। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शफ़ी जावेद। आगे बढ़ते हैं, इब्राहिम सक्का क्या है? ऑप्शन ए में है खाका, बी में है सवाना, सी में है अफसाना और डी में है इंशाइया। तो इब्राहिम सक्का ये क्या है? ये एक ये एक अफसाना है, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, सवाल नंबर 174 कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए में है कलकत्ता, बी में है दिल्ली, सी में है मक्का मुकर्रमा और डी में है लाहौर। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पैदा हुए थे, बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का मक्का मुकर्रमा। Option number C is the right answer. I hope आप लोग सी लगाए होंगे, तो बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, मैं यूनिवर्सिटी में का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है, यानी कि जो मैं यूनिवर्सिटी में नाम का चैप्टर है ये ये क्या है? अफसाना है कि खुद नविश्त है कि खाका है कि मकतूब है? तो आप लोगों को मैं बताई ही, ये क्वेश्चन दोबारा पूछ रहा है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी खुद नविश्त। आगे बढ़ते हैं, किस शायर को जुनूब और शुमाल के दरमियान पुल तसव्वुर किया जाता है? शुमाल और जुनूब के दरमियान किसको पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है, पुल माना जाता है? तो वो है वली दकनी। ये भी पूछा गया था, एक बार फिर से दोबारा पूछ दिया है। आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मुश्किल की जमा क्या होगी? मुश्किल एक सिंगुलर वाहिद है, इसका जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन बताना है। ऑप्शन ए में है मशाकिल, बी में है मुश्किलें, सी में है मुश्किलात और डी में है इश्कालात। तो 177 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मुश्किलात। मुश्किल का जमा यानी कि बहुवचन होगा मुश्किलात। जानते भी होंगे आप लोग, ये एकदम हलवा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है यानी कि पुल्लिंग है? ऑप्शन ए में है नमक, बी में है नेमत, सी में है सिफत और डी में है सोहबत। बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए नमक। नमक ज़्यादा हो गया है, आप लोग सुने होंगे ना, ऐसे थोड़ा ना होता है कि नमक ज़्यादा हो गई है, नमक ज़्यादा हो गया है, तो इस सब्जी में नमक ज़्यादा है, तो ऑप्शन नंबर ए नमक है मुज़क्कर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग है। ऑप्शन ए में है ज़मीर, बी में है किताब, सी में है कलम और डी में है मदरसा। स्त्रीलिंग लफ्ज़ बताना है मुअन्नस, तो स्त्रीलिंग जो लफ्ज़ है मुअन्नस है वो है किताब। Option number B is the right answer. मेरी किताब वापस करो, तो किताब जो है ये मुअन्नस है। एक सौ अस्सी नंबर सवाल कि किताब की जमा क्या होगी? किताब का जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन बताना है। ऑप्शन ए में है किताबें, बी में है कुतुब, सी में है किताबों और डी में है कुतुबे। ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ Urdu ग्रामर में। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुतुब। किताब का जमा बहुवचन किताबें नहीं बल्कि कुतुब होगा। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, मस्जिद क्या है? ऑप्शन ए में है इसमें आला, बी में है इसमें ज़र्फ़, सी में है हासिल मसदर और डी में है सिफत। ये तो साफ साफ दिख जा रहा है ना कि मस्जिद क्या है, जगह का नाम है और जगह के नाम को हम लोग इसमें ज़र्फ़ कहते हैं, यानी कि option number B is the right answer, इसमें ज़र्फ़ हो जाएगा। बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। दर्ज ज़ैल में से कौन, दर्ज ज़ैल में से इसमें आला कौन है बताना है। ऑप्शन ए में है ईदगाह, बी में है कुफगैर, सी में है बागबान और डी में है हाफिज़। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, फिर भी दोबारा पूछ दिया है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक सौ बयासी नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी कुफगैर। आगे बढ़ते हैं, आ, खेलना का हासिल मसदर क्या है? ऑप्शन ए में है खिलाड़ी, बी में है खेल, सी में है खेल का मैदान और डी में है खिलंडरा। तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, खेलना का हासिल मसदर खिलाड़ी होता है। पूछते हैं वह के गालिब कौन है, इसमें वह क्या है? तो ये भी क्वेश्चन देखिए पूछा, फिर दोबारा से भी यहाँ पर पूछ दिया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। इसका सही जवाब आप लोग को तो पता होगा, ज़मीर है। वह जो है ये ज़मीर यानी कि प्रोनाउन है, आप लोग को मैं बताई भी। आगे बढ़ते हैं, नूरानी चेहरा में नूरानी क्या है? ऑप्शन ए में है सिफत, बी में है मौसूफ़, सी में है फ़ेल और डी में है इसमें आला। बताइए नूरानी चेहरा में नूरानी क्या है? तो चेहरा का क्वालिटी बता रहा है ना नूरानी। नूरानी क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है चेहरा की, कि चेहरा कैसा है, नूरानी है। तो नूरानी हो जाएगा सिफत, यानी कि option number A is the right answer. Option number A हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि कलीम आम खरीद रहा है, इस जुमले में कलीम क्या है? ऑप्शन ए में है फ़ेल, बी में है फ़ाइल, सी में है मफूल और डी में है इनमें से कोई नहीं। बताइए कलीम आम खरीद रहा है, इस सेंटेंस में कलीम क्या है? कलीम कौन सा काम कर रहा है? खरीद खरीदने का काम, यानी कि खरीदने का काम कलीम कर रहा है। तो जो काम करता है उसको कहते हैं हम लोग फ़ाइल। क्या कहते हैं? फ़ाइल, यानी कि option number B is the right answer. Kaleem क्या हो गया? फ़ाइल हो गया, जो कि आम खरीदने का काम कर रहा है। अव्वल की ज़िद क्या होगी? अव्वल का विपरीतार्थक शब्द यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द बताना है। अव्वल का ज़िद होगा आखिर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, रंज का मुतरादिफ क्या होगा? रंज का मुतरादिफ यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला शब्द, एक समान माने रखने वाला शब्द बताना है। ऑप्शन ए में है गम, बी में है सुख, सी में है खुशी और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो रंज का मुतरादिफ यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला शब्द है गम। रंज बोलिए या फिर गम बोलिए, बात एक ही है, दोनों का अर्थ एक ही होता है। मेरा दोस्त बहुत खुश इखलाक है, इस जुमले में साबका क्या है?
तो देखिए मेरा में तो कोई साबका हो ही नहीं सकता है। साबका कहते हैं जो शुरुआत में जुड़कर अर्थ बदल दे, वो हर्फ या फिर हरूफ का समूह जो किसी शब्द किसी लफ्ज़ के शुरुआत में जुड़कर अर्थ बदल दे, एक नया लफ्ज़ बना दे, उसे कहते हैं हम लोग साबका। तो मेरा में तो कोई साबका है नहीं, दोस्त में भी साबका नहीं है, बहुत में भी कोई भी साबका नहीं है। खुश अखलाक, हाँ खुश अखलाक ये जो लफ्ज़ है इसमें साबका है जो कि शुरुआत में जुड़ा हुआ है। शुरुआत में क्या है, पहले था अखलाक और शुरुआत में जुड़ गया खुश, यानी कि खुश क्या है, ये साबका है जो कि शुरुआत में जुड़ गया है। अखलाक के शुरुआत में जुड़कर एक नया शब्द बना दिया है खुश खुश अखलाक। यानी कि देखिए कौन से ऑप्शन में खुश लिखा हुआ है, हाँ ऑप्शन नंबर ए में है खुश, तो option number A is the right answer. खुश क्या है, साबका है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि आँखों का तारा होना का मतलब होता है। ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर है। ऑप्शन ए में है आँख से कम दिखना, बी में है बहुत प्यारा होना, सी में है हैरान करना और डी में है इंतज़ार करना। आँखों का तारा होना ये मुहावरा है और इसका अर्थ बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बहुत प्यारा होना। आँखों का तारा होना का मतलब बहुत प्यारा होना। आगे बढ़ते हैं, अब अगला सवाल है बाजीगर का मतलब होता है। देखिए वही सवाल फिर से पूछ दिया है कि बाजीगर का मतलब क्या होता है, जो कि आप लोग जानते ही हैं और मैं आप लोग को बताई भी कि बाजीगर का अर्थ होता है शिकारी, यानी कि शिकार करने वाला। Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि ज़रूरत के लिहाज से बहुत कम मिले तो किस कहावत को इस्तेमाल करते हैं। ज़रूरत के ज़रूरत के लिहाज से अगर हम लोग कम मिले तो इसके लिए किस कहावत का इस्तेमाल किया जाएगा, कौन से मुहावरे का यूज़ किया जाएगा, बताइए। ऑप्शन ए में है एक पंथ दो काज, बी में है ऊँट के मुंह में ज़ीरा, सी में है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे और डी में है ऊँट के गले में बिल्ली। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऊँट के मुंह में ज़ीरा। ज़रूरत के लिहाज से कम मिले तो इसका कहावत होता है ऊँट के मुंह में ज़ीरा। Option number B is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 194 कि इनमें से कौन सा जुमला दुरुस्त है। ऑप्शन ए में है मैं लिख रहा हूँ, बी में है मैं लिख रहे हैं, सी में है हम लिख रहा हूँ और डी में है हम लिखूँगा। देखिए साफ साफ दिख जा रहा है कि मैं लिख रहे हैं तो होगा नहीं, ये गलत सेंटेंस है। हम लिख रहा हूँ तो होता नहीं है, ये भी गलत है। हम लिखूँगा ये भी नहीं होगा, यानी कि सही सेंटेंस, सही जुमला कौन सा है, मैं लिख रहा हूँ, यानी कि option number A is the right answer. ये हो गया जुमला दुरुस्त, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि वाह भारत मैच जीत गया, यह जुमला की कौन सी किस्म है। ऑप्शन ए में है फ़ज़ाइया, बी में है इस्ताजाबिया, सी में है अमरिया और डी में है खबरिया। तो आप लोग को पता होगा यहाँ पर वाह भारत मैच जीत गया, यानी कि खबर दिया जा रहा है ना, तो option number D is the right answer, ये खबरिया जुमला है।
बादशाह या हुकूमत की तरफ से जो एजाज़ी नाम दिए जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है लक़ब, बी में है खिताब, सी में है कुनियत और डी में है उर्फ़। ये भी आप लोग को पता होगा, ये मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ Urdu ग्रामर में। बादशाह या हुकूमत, गवर्नमेंट, सरकार की तरफ से जो ख़ास नाम दिया जाता है उसे कहते हैं हम लोग खिताब, यानी कि option number B is the right answer. अगला सवाल कि दर्ज ज़ैल में इसमें मुकब्बर कौन है? मुकब्बर का मानी बड़ा किया हुआ, जिस नाम से बड़ापन जाहिर हो। तो देखिए ऑप्शन ए में है पहाड़ी, बी में है बागीचा, सी में है डिबिया और डी में है बाग। बड़ापन किससे जाहिर हो रहा है? बाग से। ऐसा लग रहा है कि बाग जो है ना बागीचा से बड़ा है, यानी कि option number D is the right answer. Next question कि दर्ज ज़ैल में इसमें आम या इसमें नकरा किसे कहते हैं? इसमें आम बोलिए या फिर इसमें नकरा बोलिए, बात एक ही है, दोनों ही साधारण नाम को कहते हैं जिससे पूरी जाति का बोध हो। तो बताइए इसमें नकरा कौन है इन चारों ऑप्शन में से। ऑप्शन ए में है गंगा, बी में है हिमालय, सी में है लाल किला और डी में है मोहलत। तो देखिए गंगा नदी है, ये नदी में एक स्पेशल नाम ले लिया है गंगा, यानी कि ये तो नहीं होगा, ये इसमें मारफा हो जाएगा। हिमालय पर्वत को कहते हैं, पर्वत को, तो पर्वत में भी नाम ले लिया गया है हिमालय, तो ये तो इसमें मारफा हो गया, ये भी इसमें नकरा नहीं कहलाएगा। किला में भी नाम ले लिया गया स्पेशल खास किला का नाम लाल किला, तो ये भी इसमें मारफा हो जाएगा, ये भी नहीं होगा इसमें नकरा। यानी कि लास्ट में क्या बच रहा है? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। यही है आप लोग का इसमें नकरा, या फिर आप लोग इसमें आम भी कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल कि गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर तखल्लुस इस्तेमाल करता है क्या कहलाता है? तो इसका जवाब आप लोगों को पता है, ऑप्शन नंबर बी मक्ता कहते हैं उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्ज ज़ैल में कौन सा नाम उर्फ़ कहलाएगा? ऑप्शन ए में है इब्न मरियम, बी में है बुलबुल हिंद, सी में है फ़खरू और डी में है खान बहादुर। उर्फ़ कहते हैं जो असल नाम के अलावा नाम लिया जाता है प्यार से या फिर दुश्मनी जलन वगैरह से। तो उर्फ़ इन चारों ऑप्शन में से आप लोग को दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर सी, हाँ फ़खरू। अगला सवाल है कि खिताब की जमा क्या होगी? ऑप्शन ए में है ख़तीब, बी में है मुखातिब, सी में है खुताबात और डी में है खुतबात। तो खिताब का जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन बताना है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगला सवाल, उरूज़ की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है कमाल, बी में है पस्ती, सी में है ज़वाल और डी में है जमाल। तो उरूज़ की ज़िद होती है यानी कि विपरीतार्थक शब्द, उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द है ऑप्शन नंबर सी ज़वाल, उरूज़ का ज़वाल, option number C is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगला सवाल है कि किस लफ्ज़ का मानी चीर फाड़ करने वाला है? इसका तो आंसर मैं आप लोग को बताई क्योंकि एक बार पूछा जा चुका है। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। इब्राहिम सक्का किसका अफसाना है? ऑप्शन ए में इस्मत चुगताई, बी में शफ़ी जावेद, सी में सलाम बिन रज़ाक और डी में है जिलानी बानो। तो option number C is the right answer. Of usually दिख जा रहा है कि इब्राहिम सक्का जो है ना, इसके राइटर कौन है? सलाम बिन रज़ाक। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाग़ बहार किस सिन्फ की किताब है? ऑप्शन ए में है नाविल, बी में है दास्तान, सी में इंशाइया और डी में अफसाना। तो बाग़ बहार जो है ना ये एक दास्तान है।
दास्तान की किताब है ना, तो option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, कामिल इनकलाब का तसव्वुर किसने पेश किया? ऑप्शन ए में जवाहरलाल नेहरू, बी में है जयप्रकाश नारायण, सी में इंदिरा गांधी और डी में है लाल बहादुर शास्त्री। देखिए जब भी कामिल इनकलाब की बात हो, संपूर्ण क्रांति की, तो डायरेक्ट माइंड में नाम आ जाता है जयप्रकाश नारायण की, यानी कि option number B is the right answer, Jayaprakash Narayan. कामिल इनकलाब यानी कि संपूर्ण क्रांति की तसव्वुर जयप्रकाश नारायण ने पेश की थी, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, किस सिन्फ में माफ़ूक अल-फितरी अनासुर की कारफरमाई होती है? ये भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, पिछला क्वेश्चन पूछा भी था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी दास्तान। आगे बढ़ते हैं, गुबार खातिर के मकतूब अलैह कौन है? देखिए फिर से वही सवाल पूछ दिया है, मकतूब अलैह कौन है? एक मिनट रुक जाइए, हाँ इसको इधर कर दूँ। तो गुबार खातिर के मकतूब अलैह है यानी कि ये ख़त पाने वाले इंसान, किसको ये ख़त लिखा गया है आप लोगों को बताना है। सही answer option number C Habibur Habibur Rahman Khan Sherwani. यहाँ पर आज़मी लिखा गया है गलती से, लेकिन option number C is the right answer हो जाएगा, यहाँ पर शेरवानी दिया रहेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, अगला सवाल है कि क्वारंटीन किसका अफसाना है? ऑप्शन ए में है सादत हसन मंटू, बी में है जिलानी बानो, सी में है राजेंद्र सिंह बेदी और डी में है शफ़ी जावेद। तो क्वारंटीन नाम का जो अफसाना है, कहानी है, ये कहानी है राजेंद्र सिंह बेदी का, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। ऊद हिंदी और Urdu मुअल्ला का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो ऊद हिंदी और Urdu मुअल्ला का ताल्लुक है ख़ुतूत से। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में कौन सी किताब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की है? तो इन चारों ऑप्शन में से ऑप्शन ए में है गुबार खातिर, बी में Urdu हिंदी, सी में है ज़ेर लब और डी में है Urdu मुअल्ला। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की किताब है ऑप्शन नंबर ए गुबार खातिर, option number A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है सवाल नंबर 212 कि मिट्टी का तेल किसका मजमून है? ऑप्शन ए में है वज़ीर आगा, बी में है ख्वाजा हसन निज़ामी, सी में है सैयद सुलेमान नदवी और डी में है नज़ीर अहमद। तो आप लोगों को पता है मिट्टी का तेल जो मजमून है इसके राइटर हैं यानी कि लिखने वाले हैं Khwaja Hasan Nizami, option number B हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि अज़ीज़ अहमद किस अफसाने के किरदार हैं? ये भी आप लोग बता चुके हैं। अज़ीज़ अहमद जो है ना वो भूले बिसरे गीत नाम के अफसाना यानी कि कहानी के किरदार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि गम अरशद के मुसन्निफ़ कौन है? गम अरशद नाम के चैप्टर के राइटर कौन है बताना है। ऑप्शन ए में अमीर खनफी, बी में अता काकवी, सी में यगाना चंगेज़ी और डी में अकबर इलाहाबादी। आप लोग को पता है किसके राइटर है, Ata Kakvi. Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, मीर अनीस किस सिन्फ शायरी से ताल्लुक़ रखते हैं? ऑप्शन ए में है रुबाई, बी में है कसीदा, सी में है मरसिया और डी में है मसनवी। मीर अनीस किस सिन्फ शायरी से ताल्लुक़ रखते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मरसिया। मरसिया से मशहूर हैं मीर अनीस और सबसे मतलब ज़्यादातर ये मरसिया ही लिखा करते हैं।
तो ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। साथी हाथ बढ़ाना किसका लिखा हुआ गीत है? ऑप्शन ए में है मजरूह सुल्तानपुरी, बी में है कतील शफाई और सी में है साहिर लुधियानवी और डी में है फैज़ अहमद फैज़। साफ साफ आप लोगों को दिख जा रहा है आंसर, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हाँ, ऑप्शन नंबर सी साहिर लुधियानवी। साथी हाथ बढ़ाना नाम के चैप्टर के आप बोल सकते हैं गीत के राइटर हैं साहिर लुधियानवी। अगला सवाल, गुलजार नसीम क्या है? गुलजार नसीम की ये क्या है? ऑप्शन ए में अफसाना, बी में है मसनवी, सी में है दास्तान और डी में है नाविल। तो गुलजार नसीम जो है ना ये एक मसनवी है। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, मिजाज का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए में है अबरारुल हक, बी में असरारुल हक, सी में अंसारुल हक और डी में है अनवारुल हक। मिजाज लखनवी का पूरा नाम है Asrarul Haq. Option number B is the right answer. अगला सवाल है कि इनमें से कौन सी नज़्म अली सरदार जाफरी की है? ऑप्शन ए में है खेती, बी में है गुफ्तगू, सी में है मुतशायर और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो अली सरदार जाफरी की लिखी हुई नज़्म है गुफ्तगू, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल है कि यारब ज़माना मुझको डॉट डॉट है, खाली जगह है, है किस लिए? मिसरा मुकम्मल करना है, खाली जगह को भरना है। ऑप्शन ए में है बुलाता, बी में है मिटाता, सी में है सताता और डी में है ये क्या भगाता, जो भी हो। तो आप लोग बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। यार अब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, पढ़े होंगे आप लोग। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। यार अब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, बुलाता थोड़ा ना होगा। आप लोग सुने बुलाती है मगर जाने का नहीं, वो जो कुछ भी हो हम लोग बात को हटाते हैं, आगे बढ़ते हैं। दो सौ इक्कीस नंबर सवाल है कि यगाना चंगेज़ी का असल नाम क्या है? ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा खालिद, ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा खालिद, बी में है मिर्ज़ा वाजिद हुसैन, सी में है मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन और डी में है मिर्ज़ा प्यारे। बताइए सही जवाब। देखिए थोड़ा लंबा वीडियो हो रहा है लेकिन आप लोग सारे क्वेश्चन पर कमांड करते चलिए। आप लोगों को ये सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करते हुए नींद भी आ रही होगी, निंदिया आप लोगों को बुला रही होगी, लेकिन आप लोगों को जाना नहीं है। निंदिया बुलाती है लेकिन जाने का नहीं, ठीक है। तो यगाना चंगेज़ी का असल नाम बता दीजिए यहाँ पर फटाफट। दो सौ इक्कीस नंबर सवाल है, option number B is the right answer. Mirza Wajid Hussain असल नाम है, रियल नेम है यगाना चंगेज़ी का। आगे बढ़ते हैं, ज़िंदगी ने ज़िंदगी, ज़िंदगी ए ज़िंदगी ने लिख दिया है यहाँ पर, ए रहेगा। ज़िंदगी ए ज़िंदगी किसका शेरी मजमुआ है? शेर व शायरी का किताब है ये ज़िंदगी ए ज़िंदगी, लेकिन किसका लिखा हुआ है बताना है। ऑप्शन ए में खलीलुर रहमान आज़मी, बी में अमीर खनफी, सी में अकबर इलाहाबादी, डी में अली सरदार जाफरी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D, Ali Sardar Jafri का लिखा हुआ ये शेर व शायरी का किताब है ज़िंदगी ए ज़िंदगी। आगे बढ़ते हैं, अता काकवी कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए में है कलकत्ता, बी में है पटना, सी में है काको और डी में है गया। नाम से ही क्लियर है कि अता काकवी जो है ना वो काको में पैदा हुए थे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। तज़हीक रोज़गार क्या है? ऑप्शन ए में है मजमून, बी में है मसनवी, सी में है नाविल और डी में है कसीदा। साफ साफ दिख रहा है, एकदम हलवा क्वेश्चन है कि तज़हीक रोज़गार ये जो है ना ये एक कसीदा है। ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। 225 नंबर सवाल कि तस्वीर की जमा क्या होगी? तस्वीर जो है ना इसका जमा प्लूरल बताना है, बहुवचन क्या होगा? ऑप्शन ए में है तस्वीरें, बी में है तस्वीरात, सी में है तसावीर और डी में है तस्वीरान। तस्वीर की जमा यानी कि प्लूरल होता है, हाँ तसावीर। Option number C is the right answer, तसावीर। आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? पुल्लिंग बताना है। ऑप्शन ए में आफ्ताब, बी में है किस्मत, सी में है मोहब्बत और डी में है ज़ुबान। बताइए कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आफ्ताब। आफ्ताब जो है ना मुज़क्कर है, बाकी किस्मत तो मुअन्नस कहलाएगी और मोहब्बत भी मुअन्नस है, ज़ुबान ज़ुबान जो है ना ये भी मुअन्नस है, तो मुज़क्कर है आप लोगों का Aftab. Option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? ऑप्शन ए में है शेर, बी में है दिल, सी में है हयात और डी में है दर्द। तो मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग बताना है। Option number C is the right answer, हयात होगा। ऑप्शन नंबर सी क्या है? हयात, ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा लफ्ज़ वाहिद है, एक वचन। ऑप्शन ए में है सफ़ात, बी में है हुकूक, सी में है फ़र्ज़ और डी में है अहवाल। दिख जा रहा है आंसर 228 का ऑप्शन नंबर सी फ़र्ज़। फ़र्ज़ जो है ना, बाकी सफ़ात जो है ये वाहिद नहीं जमा है, हुकूक भी हक का जमा होता है हुकूक, तो हुकूक भी जमा है, अहवाल भी जमा है। एक फ़र्ज़ जो है ना ये शब्द ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, क्योंकि ये एक वाहिद है। आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन, इनमें से इसमें ज़र्फ़ कौन है? ऑप्शन ए में ईदगाह, बी में कसौटी, सी में दस्ताना और डी में बढ़ाई। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसमें ज़र्फ़ बताना है ना, तो किसी भी जगह के नाम को हम लोग कहते हैं या फिर वक्त के नाम को इसमें ज़र्फ़, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया जो कि एक जगह का नाम है। आगे बढ़ते हैं। मच्छरदानी क्या है? ऑप्शन ए में इसमें आला, बी में है सिफत, सी में हासिल मसदर और डी में ज़मीर। बताइए मच्छरदानी क्या है? बहुत ही यहाँ पर फनी टाइप का क्वेश्चन पूछा है, बता दे इसका सही आंसर क्या होगा। मच्छरदानी इसमें आला है। मच्छरदानी क्या है? ये एक इसमें आला है जो हमारे लिए एक तरह से प्रोटेक्शन का काम करता है मच्छरों से, ठीक है। औजार या फिर हथियार के नाम को इसमें आला कहते हैं, लेकिन जो हमारे लिए मतलब यूज़फुल साबित हो, जो हमें प्रोटेक्ट करे, जिसका हम लोग यूज़ करें, उसको भी हम क्या कह सकते हैं इसमें आला। मच्छरदानी क्या है? एक तरह से हमारे लिए हथियार की तरह है जो कि मच्छरों से रक्षा करता है, ठीक है। तो इसको क्या बोल देंगे मच्छरदानी को? ज़रूरी नहीं कि चाकू, लाठी, कैंची को ही आप लोग हथियार बोलेंगे, जो हमें प्रोटेक्ट करे, तो जो कि एक तरह से हथियार के तौर पर प्रोटेक्ट करे। तो मच्छरदानी मच्छरों के लिए, मच्छरों से बचाव के लिए हम लोग लगाते हैं। तो <laughs> ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इसमें आला। चलिए आगे बढ़ते हैं। खेलना का हासिल मसदर क्या होगा? ऑप्शन ए में है खिलाड़ी, बी में है खेल, सी में है खिलवाड़ और डी में है खेलो। तो खेलना का हासिल मसदर किसे कहते हैं, मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा पढ़ा चुकी हूँ और बता चुकी हूँ। तो हासिल मसदर अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं, मसदर वगैरह क्या होता है, Urdu ग्रामर में आप लोग पढ़ सकते हैं, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, चले जाइए। Urdu ग्रामर वन और मतलब Urdu grammar one short video में मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, वहाँ पर जाकर Urdu ग्रामर के ऑल टॉपिक को आप लोग पढ़ सकते हैं। फिलहाल इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खेलना का हासिल मसदर होगा खिलवाड़। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। किसी इस्म के बदले में आने वाले लफ्ज़ को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है सिफत, सी बी में है फ़ेल, सी में है ज़मीर और डी में है ज़माना। किसी इस्म यानी कि नाम के बदले जो लफ्ज़ यूज़ किया जाता है उसे कहते हैं हम लोग ज़मीर यानी कि प्रोनाउन, सर्वनाम हिंदी में। Option number C is the right answer. Next question है कि स्याह बिल्ली में स्याह क्या, स्याह का स्याह क्या है? स्याह बिल्ली जो है इसमें स्याह क्या है? ऑप्शन ए में है मौसूफ़, बी में है सिफत, सी में है मफऊल और डी में है इसमें आला। तो स्याह बिल्ली, बिल्ली की क्वालिटी बता रहा है स्याह की, बिल्ली कैसी है भाई? तो स्याह रंग की है, यानी कि स्याह जो है, स्याह वो एक सिफत है, एडजेक्टिव विशेषण है। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही उत्तर। दो सौ तैंतीस नंबर सवाल का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी सिफत कहलाएगा स्याह। आगे बढ़ते हैं। महमूद काम कर रहा है, इस जुमले में महमूद क्या है? महमूद क्या कर रहा है? काम कर रहा है, यानी कि काम कर रहा है कौन? महमूद। काम करने वाले इंसान को हम लोग क्या कहते हैं? फाइल कहते हैं। तो यहाँ पर पूछा भी है कि महमूद क्या है, तो महमूद काम कर रहा है भाई, तो महमूद क्या हो जाएगा? फाइल हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। काम करने वाले इंसान को फाइल यानी कि सब्जेक्ट कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आप लोग लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, ख़िज़ा की ज़िद क्या है? ऑप्शन ए में है सूखा, बी में है कहत, सी में है बहार और डी में है मौसम। ख़िज़ा का ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बहार, बहार, बहार। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। रंज का मुतरादिफ, रंज का एक समान अर्थ रखने वाला शब्द आपको पता होगा, ये क्वेश्चन फिर से दोबारा पूछा है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गम। मेरा दोस्त का शतकार है, तो इसमें लाहका क्या है? सत्कार, यहाँ पर देखिए सत्कार में लाहका है, लास्ट में क्या जुड़ा है? कार जुड़ा है। तो देखिए तो इन चारों ऑप्शन में कार कौन से ऑप्शन में है? तो कार देखिए लास्ट बी ऑप्शन में है car. Option number B is the right answer हो जाएगा। लाहका कहते हैं जो लास्ट में जुड़ जाए, तो शत पहले था और लास्ट में आकर जुड़ गया कार, तो कार हो गया लाहका। ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, मिट घी के चिराग जलाना का मतलब होता है। घी के चिराग जलाना ये मुहावरा है, इसका अर्थ बताना है। ऑप्शन ए में है रोशनी करना, बी में खुशी मनाना, सी में आ, सजावट दिख, एक मिनट, हाँ सजावट दिखाना, और डी में है शादी करना। तो घी के चिराग जलाना का अर्थ होता है खुशी मनाना, बहुत ज़्यादा खुशी मनाना। तो option number B is the right answer. शर्मिंदा होना किस मुहावरे का मतलब है? ऑप्शन ए में है पानी पानी होना, बी में खाक छानना, सी में है लाले पड़ना और डी में है मुंह की खाना। तो शर्मिंदा होने का मुहावरा होता है, क्या होता है इन चारों ऑप्शन में से? हाँ ए पानी पानी होना। शर्मिंदा होने का अर्थ होता है पानी पानी होना। सलीमा ने महमूद को पानी पानी कर दिया, यानी कि शर्मिंदा कर दिया। सुने होंगे आप लोग। अगला सवाल है कि कहावत ऊंची दुकान फीका पकवान के मानी क्या है? बहुत अच्छा ये कहावत है, मुहावरा मैं सुनी भी हूँ कितना बार। ऊंची दुकान फीका पकवान का अर्थ बताइए फटाफट। ऑप्शन ए में है सिर्फ शहर ही शोहरत, असलियत कुछ नहीं। बी में है कमाए कोई और लुटाए कोई। सी में है किसी बेजा बात पर उड़ जाना और डी में है ज़रूरत के लिहाज से कम बोलना। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सिर्फ शहर ही शोहरत, असलियत कुछ नहीं। आगे बढ़ते हैं। कैलूला का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? ये भी क्वेश्चन पूछा था। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दोपहर के खाने के बाद आराम। दोबारा दोबारा कोई कोई क्वेश्चन है ना, दोबारा दोबारा पूछ दिया और इनफैक्ट कोई तीन तीन बार क्वेश्चन पूछ दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, उधर से आप लोग का रिवीजन भी हो जाएगा और जो नया सवाल है उसका आंसर याद करते चले। आगे बढ़ते हैं। मुझे एक कप चाय पिलाओ, यह जुमला की कौन सी किस्म है? ऑप्शन ए में है सवालिया, बी में है खबरिया, सी में है अमरिया और डी में है फ़ज़ाहिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अमरिया। मुझे एक गिलास चाय पिलाओ, यानी कि इसमें हुक्म दिया जा रहा है। जिस जुमले से हुक्म देना ज़ाहिर हो, ऑर्डर देना ज़ाहिर हो, उसे कहते हैं अमरिया जुमला। यानी कि ये जो जुमला है इससे हुक्म ज़ाहिर हो रहा है कि मुझे एक, एक कप पानी, ए, पानी नहीं, एक कप चाय पिलाओ, तो चाय पिलाओ यहाँ पर ऑर्डर दिया जा रहा है। तो ये जुमला कौन सा जुमला है? तो अमरिया जुमला है। निशान औकाफ़ में, निशान औकाफ़ में सख्ता का मतलब होता है, ये भी शायद क्वेश्चन पूछा था एक बार, फिर दोबारा पूछ दिया है यहाँ पर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुख्तसर ठहराव। आगे बढ़ते हैं। गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया हो क्या कहलाएगा? देखिए ये भी पूछा था, फिर दोबारा पूछ दिया, अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, इसका सही आंसर आप लोग को पता होगा ऑप्शन नंबर बी, मतला। आगे बढ़ते हैं।
दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग्गर कौन है? मुसग्गर का मानी छोटा किया हुआ, तो बताएं। ऑप्शन ए में है घड़ी, बी में है डब्बा, सी में है थाल और डी में है ढोल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसमें मुसग्गर जिस नाम से छोटापन जाहिर हो, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए घड़ी। घड़ी जो है ना ये छोटापन जाहिर हो रहा है। डब्बा से, थाल, डब्बा से क्या पता है, डब्बा से बड़ापन जाहिर हो रहा है, थाल से भी बड़ापन जाहिर हो रहा है, ढोल से भी बड़ापन जाहिर हो रहा है। लेकिन बात करें वहीं पर घड़ी की, तो घड़ी जो है ना इससे छोटापन जाहिर हो रहा है, मतलब ये क्या कहलाएगा, इसमें मुसग्गर कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है? खास नाम को कहते हैं, स्पेशल नाम को इसमें मारफा, तो बताएं। ऑप्शन ए में है आदमी, बी में है बादशाह, सी में है अकबर और डी में है किला। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अकबर, क्योंकि यहाँ पर आदमी का नाम लिया गया है। आदमी एक साधारण नाम है जिसमें पूरी आदमी की जाति आ सकती है, तो ये तो इसमें मारफा है नहीं। बादशाह भी नहीं होगा क्योंकि बादशाह में पूरी बादशाह की जाति आ जाएगी, कोई खास बादशाह का नाम नहीं लिया गया है। और किला, किला में भी सभी किला आ सकता है, कोई एक स्पेशल किला का नाम नहीं लिया गया है, लेकिन यहाँ पर नाम ले लिया गया है एक आदमी का अकबर, तो अकबर क्या हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, अकबर हो जाएगा इसमें मारफा। ठीक है, जाओ जो कि एक खास नाम है। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह नाम जो माँ बाप या किसी और के ताल्लुक से मशहूर हो क्या कहलाता है? जो माँ बाप या किसी और के संबंध से मशहूर हो जाए नाम, उसे कहते हैं हम लोग, बता दें इसका सही आंसर ऑलरेडी मैं आप लोगों को पढ़ा भी चुकी हूँ, और इसको कहते हैं कुनियत। जो माँ बाप या किसी और के संबंध की वजह से रखा जाता है नाम, उसे कहते हैं हम लोग कुनियत, जैसे कि इब्न मरियम, ईसा अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, शब्बीर हसन खां जोश क्या है? ऑप्शन ए में है तखल्लुस, बी में है उर्फ, सी में है खिताब और डी में है लक़ब। लक़ब। शब्बीर हसन खां जोश में जोश क्या है, इस तरह से क्वेश्चन पूछना चाहिए। थोड़ा Urdu टाइपिंग में मिस्टेक हो जाता है, बट कोई दिक्कत नहीं है, हम लोगों से इंसान से मिस्टेक होता है तो अगर टाइपिंग में मिस्टेक हो जाती है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो शब्बीर हसन खां जोश में जोश क्या है आप लोगों को पता होगा, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए तखल्लुस। जोश जो है वो तखल्लुस है। शमसुल उलमा शिबली नुमानी में शमसुल उलमा क्या है? ऑप्शन ए में है कुनियत, बी में है खिताब, सी में है लक़ब और डी में उर्फ। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी खिताब। शमसुल उलमा क्या है? ये खिताब है। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए 250 नंबर सवाल है कि किसकी मदह यानी किसकी नहीं किसी की मदह यानी तारीफ़ में जो नज़्म कविता लिखी जाती है उसे क्या कहते हैं। देखिए ये क्वेश्चन एक बार पूछा जा चुका है, फिर भी यहाँ पर दोबारा पूछा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कसीदा।
और दो सौ इक्यावन नंबर सवाल कि शेर में किसी तारीख़ी वाक़या की तरफ इशारा हो तो क्या कहलाएगा? तो अगर शेर में किसी तारीख़ी वाक़या यानी कि हिस्टोरिकल घटना के बारे में इशारा किया गया है तो उसको कहते हैं हम लोग तजनीस। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, किस लफ्ज़ का मानी बिच्छू होता है? देखिए दोबारा क्वेश्चन पूछा है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अकरब। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 253 कि हुक्म की जमा क्या होगी? हुक्म की प्लूरल यानी कि बहुवचन क्या होगा? ऑप्शन ए में है हाकिम, बी में है हकाम, सी में है अहकाम और डी में है हुक्मा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो सौ तिरपन, जो कि लास्ट सवाल है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अहकाम।
तो ये था ट्वेल्थ क्लास के Urdu के ऑब्जेक्टिव का वन शॉट वीडियो, जिसमें मैं आप लोगों को ऑल चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दी। आई थिंक आप लोगों को हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन समझ में आया होगा और लगभग क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड भी होगा। सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को याद कर लेना है ताकि आप लोग धड़ाधड़ एकदम सही सही आंसर लगा कर आए जब आप लोग का एग्जाम हो। ध्यान रहे अभी आप लोग परिवर्तन ला सकते हैं, क्योंकि जिस दिन आप लोग एग्जाम देंगे ना, एग्जाम देकर आने के बाद अब कोई परिवर्तन कुछ नहीं इंसान कर सकता है। जो भी करना है आप लोगों को एग्जाम से पहले करना है। तो सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए, सारे क्वेश्चन को याद कर लीजिए ताकि आप लोगों को बाद में पछताना ना पड़े। ठीक है, कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक करें, शेयर करें अभी तक शेयर नहीं किया है तो, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।